सब लोग जल्दी से लाइव हो जाए पहले। अब हम लोग जल्दी से एक मिनट में लाइव हो जाते हैं सारे लोग को। देखिए एक ए, कुछ लड़कों का क्लास में क्या हुआ था ना कि जो मेंस आंसर लिखे हैं लोग निबंध का, जितने BPSC वाले हैं, तो मेंस में किसी किसी का तो निबंध देख के ऐसा लग रहा है कि मतलब अभी हम लोग पहले ही लिख सकते हैं कि उसका सिलेक्शन पक्का है। और कुछ लड़कों ने निबंध का जो आंसर लिखा था उसने ना मतलब ऐसे खाना पूर्ति कर दिया, अरे चलो ना यार यहाँ लिख देते हैं, ऐसे नहीं होगा। तो जितने लड़के हैं लोग निबंध लिखे हैं बहुत बेहतरीन है, अच्छा से किया आप लोगों ने। आज हम लोग Polity चालू करेंगे बहुत जल्दी। Polity अभी हम सर से आपको Polity स्टार्ट करेंगे। उससे पहले जो आप लोग का वो पीछे का जो हिसाब है उसको अभी से हम समझा देते हैं कि जितने लड़कों ने website पे जाके अपना आंसर राइट किया है तो उसमें से कई लड़कों ने ना टाइपिंग कर दिया है। ऐसे कोशिश कीजिए हाथ से लिखिए, उसका फोटो खींच के अपलोड कीजिए, फोटो खींच के एक फाइल बना लीजिए, उस फाइल में जाके उसको क्या कर लीजिए, अपलोड कीजिए। ये क्या चीज़ है, कट कर देते हैं आप। तो उसको करेंगे तो सही रहेगा। अभी सर जैसे Polity, हम लोग Polity और इंटरनेशनल रिलेशन वगैरह वगैरह की क्लासेस चलेंगी जब, तो ये सारी चीज़ें जो है आपको डे वन से उस तरह से बेहतरीन ढंग से लिखना पड़ेगा, ठीक है। तो आप लोग को सीरियसनेस बढ़ाइए। मेंस में जितने लड़कों ने निबंध का आंसर लिखा है उसमें से बहुत सारे लड़के आए, आप ना कॉपी भी चेक कर सकते हैं, website पे जाके आप दूसरे की भी कॉपी चेक कर सकते हैं। हम लोगों ने उसे ओपन सोर्स दे रखा है, वहाँ आपको जितनी कॉपियाँ जिन्होंने आंसर लिखा है वो चेक कर सकते हैं। तो आप लोग अभी से अपने दूसरे का कॉपी चेक कर सकते हैं ताकि आपको आइडिया लग जाएगा, ठीक है। तो अब हम लोग स्टार्ट करते हैं आज से Polity. Polity एक बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है, उसमें से अंश नहीं छूटता है क्वेश्चन, ठीक है। तो Polity और इंटरनेशनल रिलेशन दोनों को जोड़ के हम लोग पढ़ेंगे लोग। पीटी और मेंस देखिए दिमाग में पहले से बैठा के रखिए कि आपको एक जैसा लेके चलना है। मेंस में उस चीज को एकदम डिस्क्रिप्टिव पूछ देता है, एकदम बढ़िया से एक ही टॉपिक को पकड़ेगा पूरा अंदर तक, जबकि पीटी में क्या है ना कि इस ज्यादा डेटा पूछता है छोटा छोटा। तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे Polity और इंटरनेशनल रिलेशन, जिसको हम लोग शुरुआत में पहले ये समझेंगे कि पीटी में कैसे देखना है, मेंस में कैसे देखना है, प्रीवियस ईयर के क्या क्या क्वेश्चन रहते हैं। तो एक आध दिन आपको इसको अच्छे से समझने में लगेगा। कहा जाता है अगर किसी पेड़ को काटना है ना तो पहले कुल्हाड़ी तेज कीजिए। तो आप एक दो दिन आप अपनी कुल्हाड़ी तेज कर लीजिए, फिर आपको मंडे से, अभी तो आज ट्यूसडे हो गया ना कि वेडनेसडे हो गया सर, वेडनेसडे बड़ी दिन जल्दी चलता चल रहा है। <laughs> तो आप लोग का मंडे से चार घंटा क्लास चलने वाला है, ठीक है। फिर हम लोग फिर आगे आगे जाके भाई पाँच घंटा हो जाएगा। तो अब तो आपका चार घंटे हो ही जाएंगे, एक निबंध हो जाएंगे। अब आप लोग को करण चौधरी सर जो है, अब आपको Polity और मेंस और यू पीटी दोनों के हिसाब से देखेंगे। हम भी उसमें पार्ट पढ़ाएंगे, सर भी पढ़ाएंगे, इंटरनेशनल रिलेशन भी पढ़ाएंगे, सर भी पढ़ाएंगे, हम दोनों लोग मिलके, ठीक है। तो एक बार हम लोग करण चौधरी सर से समझते हैं कि पीटी और मेंस दोनों को किस तरह से हम लोग टैकल करेंगे और इसको कैसे आंसर दिलाएंगे। अच्छा, और दूसरा क्या चीज़ है कि जो यहाँ बनाया गया है इसको हम आपको दिखाते हैं लोग कि कैसे क्लास नोट से आपको पूरा का पूरा आंसर आ जाएगा। क्यों सर? एकदम पूरा कॉन्फिडेंस। तो चलिए आप लोग समझिए करण चौधरी सर से। लीजिए सर, welcome.
नमस्कार दोस्तों आप सभी का, और मैं खान सर को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूं कि सर ने मुझे इस प्लेटफॉर्म पे आप सभी को ज्ञान देने के लिए एक मौका दिया। प्यारे साथियों, आप सभी जानते हैं कि जो Polity नाम का सब्जेक्ट है इसका BPSC prelims में और मेंस में, मेंस में तो आपको पता है सेकंड पेपर में, और प्रीलिम्स में आपको पता है कि 10 क्वेश्चन 12 क्वेश्चन वेरी करता है, 15 क्वेश्चन तक भी चला जाता है, कभी 8 9 भी चला जाता है। तो बहुत सॉलिड सब्जेक्ट है। Polity सब्जेक्ट ऐसा है कि अगर आपको पता है कि आर्टिकल 2 में ये है, आर्टिकल 52 में राष्ट्रपति तो है ही वो, उसमें कुछ बदलाव नहीं होता सर, वो सॉलिड है। तो Polity में क्या है कि अगर आपकी तैयारी Polity में ठीक हो जाती है तो आप यकीन मानिए कि बिल्कुल मैथ की तरह आप लगा के आ जाते हो कि सर इस आर्टिकल में ये है तो वो एकदम सही है। अब बात करते हैं पीटी और मेंस की। मैं दोनों क्लास को आज ना आपको पहली क्लास में थोड़ा सा एक साथ बताऊंगा, और है एक ही चीज, अंतर सिर्फ इतना है कि आप ये मानिए कि पीटी में शुरुआत करते हैं और मेंस में एक्सप्लोर कर देते हैं और इंटरव्यू में जाके पूरा समराइज कर देते हैं चीज़ों को। तो आप ये मानिए कि प्रीलिम्स में Polity का जो स्टाइल है पढ़ने का, आप शुरू से Polity पढ़ते हो, भारत के संविधान के स्रोत पढ़ते हो, उसकी प्रकृति पढ़ते हो, फिर आप Polity में पढ़ते हो प्रस्तावना क्या है, फिर आप मूल अधिकार का चैप्टर सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है, मौलिक कर्तव्य पढ़ते हो, इसके बाद हम राष्ट्रपति के बारे में पढ़ते हो, उपराष्ट्रपति के बारे में, हमारा संसद के बारे में, पार्लियामेंट की प्रोसीडिंग के बारे में, भाग छः में जाके राज्य के बारे में पढ़ते हैं, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, राज्यसभा, सॉरी राज्य की विधान परिषद, विधानसभा, इन सब के बारे में, आपातकाल के प्रोविजंस, सारा पूरा सिलेबस आपको कवर करना पड़ता है पीटी में और ध्यान से पढ़ना पड़ता है। आजकल जो जो पीटी हो रहा है, पिछले बार जो पीटी हुआ सर, वो फैक्चुअल से बड़ा कॉन्सेप्चुअल भी हुआ, एनसीईआरटी को जोड़ के हुआ एकदम, क्वेश्चन बड़े कॉन्सेप्चुअल पूछ लिए। तो अब हम जो है आपको प्रीलिम्स की तो आप टेंशन भूल ही जाओ, प्रीलिम्स में आपका हंड्रेड एंड हंड्रेड परसेंट जो है पूरा का पूरा हमारा वो हो गई। अब मेंस के बारे में थोड़ी सी बात कर लेते हैं। मैं आपको समझाता हूँ प्री और मेंस में डिफरेंस क्या है सर, थोड़ा सा ही मामला है।
हाँ हाँ
तो ये देखो Polity है मेंस का, Polity मेंस को हम तीन सेक्शन में डिवाइड करते हैं। जब आप पेपर Polity का देखोगे, 67 मेंस का पेपर देखा आपने, चार क्वेश्चन आए, लेकिन जब उसे आप देखोगे ना तो एक उसमें 50% वेटेज तो करंट का है सर, और स्टेट और बिहार रिलेटेड कर देता है, और उसके बाद तीसरा स्टैटिक का है। तो तीन ही पोर्शन होते हैं, एक तो स्टैटिक, एक करंट, और तीसरा हो जाता है बिहार के साथ उसका संबंध। मैंने क्या किया है कि आपको जब पढ़ना पड़ता है तो देखिए एक बात समझो, स्मार्ट स्टडी सर बहुत जरूरी है। खान सर तो स्मार्ट स्टडी के वही है। खान सर कहते हैं कि आपको दिल्ली जाना है पटना से, तो थोड़ी ना है कि आप यूपी जाओगे फिर वहां जाओगे फिर दिल्ली जाओगे। तो मेंस के लिए हमने एक स्पेसिफिक सिलेबस पिछले विगत 10 वर्षों के पेपर को स्टडी करने के बाद ये वो टॉपिक्स हैं जो आपके मेंस में हर बार पूछे जाते हैं और मैं इनको सड़सठवीं में देखो, छियासठवीं में देखो, यही टॉपिक बार बार रिपीट सर हो रहे हैं। संविधान की विशेषता, एकात्मक बनाम संघवाद, ये बहुत ज्यादा पूछा था, चुनौतियां
मेंस को मेंस को एक बार देख लेंगे तो पीटी पढ़ने में आसानी हो जाती
समझ में। अब संविधान की प्रकृति आप ऐसे पढ़ते हो, विशेषता क्या है, भारत संविधान जो, भारत का संविधान जो है उधार की झोली है, ये है वो है, और सबसे लंबा संविधान है, लिखित संविधान है, इसके अंदर आप देखेंगे बहुत सारी चीजें हैं, संघवाद कैसे है, वो प्रीलिम्स से पढ़ते हो। यहाँ उसी नेचर को पढ़ना होता है। प्रस्तावना का महत्व देखो, वहां सिर्फ प्रस्तावना है सर, यहाँ महत्व आ गया कि क्या क्या चीजें प्रस्तावना में दिखाई देती हैं, कब कब संशोधन हुए, प्रस्तावना मूल स्रोत कैसे है, क्यों ठाकुरदास भार्गव ने संविधान की आत्मा कह दिया इसको, क्यों के एम मुंशी कहते हैं इसको, तो बहुत सारी चीजें आपको देखनी है। मौलिक अधिकार का व्यवहारिक पक्ष और सुप्रीम कोर्ट के निर्णय, अभी आप देखो मेंस में आर्टिकल 21 के साथ रिलेटेड देखो सारी चीजें जो है पूछी जा रही है मेंस में, प्रॉपर क्वेश्चन आना।
है, मेंस में आ जाएगा।
19 से देखो आप डीपीएसपी उनकी प्रासंगिकता देखो, डीपीएसपी सब जानते हैं, लेकिन लोक कल्याणकारी राज्य के सिद्धांत को लागू कौन सी सरकार कर रही है, उसकी प्रासंगिकता क्या है। आप कहोगे सर मनरेगा चला दिया, तो वहां डीपीएसपी आपने पढ़ा 36 से इक्यावन, यहां उसका एप्लीकेशन है कि उसकी प्रासंगिकता क्या है वर्सेस फंडामेंटल राइट, कौन बढ़ा है कैसे बढ़ा है, दोनों में क्या अंतर है, अनुच्छेद उनतालीस बीसी फंडामेंटल राइट से भी ऊपर चला जाता है क्यों, इन सब चीजों को पढ़ेंगे। मौलिक कर्तव्य उनकी व्यवहारिकता, अप्रोच, कर्तव्य व्यवहारिकता उनकी देखनी है आपको। राष्ट्रपति की शक्ति, कार्यों की विवेचना बनाम मंत्रिमंडल के कार्य, 66 bpsc में प्रश्न पूछ लिया गया, राष्ट्रपति रबर स्टैंप है, राष्ट्रपति की शक्ति, कार्यों की विवेचना बनाम मंत्रिमंडल के कार्य, मतलब प्रेसिडेंट को कैसे हमारे देश में संसदीय प्रणाली में मंत्रिमंडल कैसे हमारी कंट्री में राष्ट्रपति को अपने अकॉर्डिंग हैंडल करता है, ये सारी चीजें। और प्रीलिम्स में क्या पढ़ते हो, प्रीलिम्स में पढ़ते हो राष्ट्रपति कौन से आर्टिकल से कौन से आर्टिकल में, प्रधानमंत्री के क्या कर्तव्य हैं, वहां एक अलग अप्रोच है, यहाँ एक अलग अप्रोच है, लेकिन वो शुरुआत है और ये उसका सर एक परिभाषा आपने देखी होगी कि Technology जो होता है, application of science is called technology, तो application of PT is called mains. बिल्कुल हमने सर की चीज जो है एकदम मैंने पकड़ के रखी है, सर ने एक बार बोली थी। राज्यपाल की शक्ति, केंद्र राज्य की भूमिका, प्रश्न पूछ लिया इस बार के बिहार से ही प्रश्न पूछ लिया केंद्र संबंध से, मैं आपको भी दिखाऊंगा। राज्यपाल की भूमिका, कैसे राज्यपाल अपॉइंट होता है, राज्यपाल का जो अपॉइंटमेंट है वो सेंट्रल गवर्नमेंट करती है। संघवाद में राज्यपाल का अपॉइंटमेंट केंद्र सरकार कैसे कर सकती है भाई, सोच के देखो। यानी केंद्र ने अपना एजेंट बिठा दिया राज्यों में, अब राज्यों में केंद्र का एजेंट जब बैठ जाएगा तो ये कैसा संघवाद हुआ, ये तो सूडो फेडरलिज्म हो गया। तो ये चीजें संविधान संशोधन के प्रोसेस पढ़ने हमें। संघीय व्यवस्था में केंद्र राज्य के संबंध, देखो ये टॉपिक मैं बता रहा हूं ना, बड़े स्पेसिफिक है एकदम, इसी में से प्रश्न बनेगा पूरा पूरा। आपातकाल के प्रोविजन, न्यायिक समीक्षा, जुडिशियल रिव्यू। अब जुडिशियल रिव्यू का टॉपिक आप देखो, इस बार 67 मेंस से प्रश्न पूछा सर, क्वेश्चन नंबर 1 और नंबर 4 मेंस में इस बार पूछा। तो वो यही पूछ लिया कि जुडिशियल एक्टिविज्म जो इसमें जो आप देख रहे हो भारत में कि न्यायपालिका और हमारा जो एक प्रकार से आप मान सरकार के बीच में जो चल रहा है कॉलेजियम को लेकर विवाद, तो जुडिशियल एक्टिविज्म और जुडिशियल रिव्यू कैसे ज्यादा बढ़ रहा है, दोनों मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लास्ट टाइम में पीआईएल की व्यवहारिकता, दल बदल कानून, कोई किसी को छोड़ दिया कोई किसी में आ गया, गठबंधन की सरकार का महत्व और विरोध क्यों हो रहा है, राजनीतिक क्षेत्रीय दल का महत्व सबसे इंपॉर्टेंट। आप देखो आरजेडी जेडीयू क्षेत्रीय दल बनते चले आ रहे हैं। अब लोग, अब क्या हो रहा है लोकतंत्र में, केंद्रीय जो पार्टियां हैं वो क्षेत्रीय भूमिकाओं में उतना अच्छे से काम नहीं कर पा रही हैं, इसको हम पढ़ेंगे। बड़ी अच्छी चीज है ये, मजा आएगा आपको पढ़ने में एकदम सॉलिड। एक राष्ट्र एक चुनाव, one nation one election, current का टॉपिक है ये, हम देखेंगे इसको, इंपॉर्टेंट टॉपिक है। पॉलिटिकल पार्टी, राजनीतिक दल, तो ये क्या है मेंस का एक प्रकार से एक ऐसा सिलेबस मैंने आपको बताया कि 50-60 क्लास में मेंस में आपको ऐसा बना देंगे कि आप बोलोगे सर इस बार तो फर्स्ट, इस बार तो सिलेबस चेंज हो गया तो शॉर्ट आंसर भी दिखेगा, बोलोगे सर पूरा पूरा एक क्वेश्चन नहीं छूटा। ये देखो, और देखो भारतीय राजनीति की परिदृश्य कैसा है, धर्म जाति की भूमिका, राजनीति का अपराधीकरण, राष्ट्रीय एकता, क्षेत्रीयता, राजनीति का अपराधीकरण, ये सारी चीजें सर बढ़िया तरीके से इनके काम आने वाली है। देखो अब हमको बताता हूं मैं कि इस बार आपने पेपर देखा 67 BPSC मेंस का जो पेपर हुआ था उसको आप देखो, आपको खुद नजर आएगा कि जो हमने बताया है वो कैसी अप्रोच है और कैसे आप कहोगे सर पूरा पेपर फंसेगा। इधर दिखाई दे रहा है इन लोगों को, दिखाई दे रहा है ना सर?
एकदम बढ़िया दिख रहा है।
देखिए हाँ बिल्कुल।
हाँ हाँ एकदम एकदम एकदम
देखो भैया, भारतीय संसद स्वायत्त विधानमंडल नहीं है, इसकी शक्तियां विशाल तो हैं पर असीम नहीं। इस कथन पर टिप्पणी कीजिए और इस पर प्रकाश डालिए कि भारतीय संसद की तुलना ब्रिटिश की संसद समकक्ष से क्यों नहीं। जो है संसद की जो संप्रभुता है उसके साथ टकराव चल रहा है। संसद नियम बनाता है, एनजेएसी बनाई, न्यायपालिका कहती है नहीं खत्म करो इसको, रद्द करो इसको। तो ऐसी चीजें करंट है ये। अब आपको रेट कैसे करना है भाई? हमारे देश में लिखित संविधान है, ब्रिटेन में लिखित संविधान है। लिखित संविधान वाले देश में संसद संप्रभु होता है कि नहीं होता? ब्रिटेन में संसद संप्रभु है, पार्लियामेंट्री सुप्रीमेसी है, इंडिया में नहीं है। तो इन चीजों को इसमें लिखना है, एकदम करंट का क्वेश्चन है। मतलब समझो स्टैटिक आता है, करंट का मसाला लगाया और आंसर लिख दिया। और लिखाएंगे कैसे हम बताएंगे। ये देखो पूरी पीडीएफ लिखने की, ये देखो एक नई नई रणनीति, use this schema, developing answer, word limit कैसे कैसे, हेडिंग डालनी है, इंट्रोडक्शन डालना है, cause, effect, nature, current related fact, feature और कंक्लूजन। आठ पॉइंट में मेंस के आंसर को राइटिंग करना है, आठ पॉइंट में बेहतरीन तरीका से। ये हमारी, लीजिए सर, लीजिए लीजिए सर, लीजिए।
देखिए वो इस ये आठ खाका जो हम आपको बता रहे हैं ना, सर बता रहे हैं आपको आठ, ये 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 इसी में आपको घुसेड़ देना है जो आंसर वगैरह को लिखना है। तो सब चीज को क्या अलग अलग आएंगे। अब ये नहीं कि आठ ये वाला आठ डाल दिए निबंध में ले जाके <laughs> ये Polity के लिए है यहाँ पे। हाँ, इसलिए पहले बार बताते थे कि ये चीज पहले वाला में कि आंसर जब आप लिखिएगा तो माइंड मेकअप करके रखिएगा आठों चीज पे। अब ना लड़कों की एक समस्या क्या होती है ना, लिखना उनको नॉलेज होता है लेकिन कहाँ क्या लिखना है उनको नहीं पता है। तो ये दिमाग में आपको डेली प्रैक्टिस करके रख लेना है। बहुत सारे लड़कों ने, निबंध के लड़कों ने इतना अच्छा अच्छा कुछ नहीं लिखा है कि हम तो अभी उनके कॉपी पे हमारा बस चलते लिख दे कि ये डेफिनेटली सेलेक्ट होगा, लेकिन आपको भी पता ना अगर हम किसी कॉपी पे लिख दिया वो तो खुश हो जाएगा, जिस पे नहीं लिखेगा उसको लगा जा हम पे डाउट है। तो ऐसा में तो आप ये दिमाग में बैठा के रखेंगे। जैसे अगर पूछ देता है कि भारत में संसद सर्वोपरि नहीं है, रियलिटी है, संसद कई नियम बनाता है, सुप्रीम कोर्ट खत्म कर देता है, सु, सुप्रीम कोर्ट संसद वाले को बुला लेता है, इधर आ इधर आ, प्रधानमंत्री है तो कोई दिक्कत नहीं, इधर आओ, यहाँ से बताते तो प्रधानमंत्री का सारा पावर निकालते हैं, सुप्रीम कोर्ट पूरा पावरफुल हो जाता है। तो कैसे उसका इंट्रोडक्शन देना है, उसके क्या इफेक्ट और कॉज आने वाले हैं वहां पे, नेचर क्या है उसका, यही खाका में आप लोग को बैठ के रख देना है। देखिए एक चीज हमेशा याद रखिएगा, जो लड़के हमेशा गलती करते हैं कि जब ये स्पेसिफिक हम पटना की बात कर रहे हैं, पटना या पटना में जो लड़के या बिहार के लड़के जब वो इलाहाबाद जाते हैं, जब वो कोटा में इंजीनियरिंग के लिए जाते हैं या दिल्ली में आते हैं, वहां जाके रिजल्ट दे देते हैं, वहां बैठ के कहीं नहीं देते हैं। रीजन ये क्या है कि हाँ वहां एक एक पैटर्न बन चुका है कि यही जान रहे हैं, सिलेबस चेंज किया या नहीं किया, वही पढ़ाओ जो पिछले साल पढ़ाए थे इस साल पढ़ाए। अब वो चीजें हट गई हैं। आप जब राष्ट्रपति पढ़िएगा तो आपको पहले से पता होना चाहिए कि राष्ट्रपति के बारे में मेंस में कैसा क्वेश्चन पूछता है, तो उसी समय आपको पता चल जाएगा कि हम ये चीजें पढ़ रहे हैं, ठीक है, राष्ट्रपति खूब पूछेगा महाभियोग कैसे लगता है या फिर तो वहां मेंस में अलग टाइप के क्वेश्चन आ जाते हैं। इसलिए आपको घबराना नहीं है, पहले समझ जाइएगा। आपको एक दिन लगेगा, दो दिन लगेगा समझने में। धर्मेंद्र सर भी क्लास लिए तो एक आध दिन में आप समझे थे, कुछ बहुत अच्छे आंसर भी लिखे, तो आप लोग के भी यहाँ प्रैक्टिस एकदम प्रॉपर चलेगी। Website पे जाके देखेंगे दूसरा लड़का क्या आंसर लिख रहा है, आपको अपना आइडिया खुद लग जाएगा, वहां पे कई टाइप के वेराइटी के आंसर मिल जाएंगे। समझ में आएगी नहीं आ गया? तो यहाँ पे आप लोग देखिए, अब पीटी और मेंस दोनों का समझेंगे, तो अभी थोड़ा सा मेंस की चर्चा हो जाती है, फिर पीटी की चर्चा हो जाती है, फिर से
कि पूरे संभावित प्रश्न इस टॉपिक पर जितने आए हैं आज तक और जितने आ सकते हैं, मतलब सब कुछ, सब कुछ इस टॉपिक पे जो प्रश्न आपके आगे भी बन सकते हैं वो पूरे प्रश्न देखो। संघीय व्यवस्था से आप क्या समझते हैं, संघीय ढांचे चुनौती की चर्चा कीजिए, पूरी चीज,
देख बबुआ लोग, तुमको एक वो बहुत हम बात बता देते हैं, कितने आए वो बता दिए जाएंगे, कितने आने वाले हैं ये बता दिए जाएंगे, ये पूरी तैयारी कर लेंगे, जिनका गड़बड़ाएगा जान ले लेंगे, हम पहले बता दे रहे हैं हम आपको। <laughs> तो इसलिए प्रॉपर आप लोग को हर चीज प्रोवाइड कराया जाएगा।
क्योंकि इतनी मेहनत लगी है इसमें।
यहाँ मेंस का कॉपी चेक हो रहा है ना, हालत खराब हो जाता है लोगों का यहाँ चेक करते करते, एकदम पूरा रात रात भर आप लोग की कॉपी चेक हो रही है, उसमें बहुत बेहतरीन रिजल्ट आया है। हमको तो कभी कभी ऐसा लगने वाला है कहीं इंक्वायरी ना बैठ जाए हम लोग पे कि क्या किया है सब यहाँ में। <laughs> लीजिए सर।
लेकिन जो है तो ये सब तैयारी जो है ना, ये आपके लिए जो है देखो, और ये सब जो कॉपी में लिखने का तरीका है ना, ये कंक्लूजन कब लिखना है, सब मॉडल आंसर इनको देंगे, प्रॉपर मॉडल आंसर आपको मिलेंगे। अब मैं आपको तो आप देख ही लिए, ये तो आपको हम बहुत कुछ देने वाले हैं, आपको घबराने की आवश्यकता बिल्कुल नहीं है। देखो करंट भी जोड़ के कोविड नाइन्टीन में कैसे, यही प्रश्न पूछा है आपके BPSC मेंस में, तो ये सबके लिए सबक कैसे है, सारी चीजें। तो देखो प्यारे विद्यार्थियों, आप पूरी चीजों को नोटिस करो, मैं आपको अब समझाता हूं कुछ कुछ चीजें कि देखो मेंस के क्वेश्चन टैकल कैसे करने हैं। मेंस के क्वेश्चन जो है ये टैकल कैसे करने हैं, इसको एक बार देखते हैं। भारतीय संसद स्वायत्त विधानमंडल नहीं है, बड़ी आसान सी चीज है, आपने पीटी में पढ़ी है कि हमारा जो संसद है वो संप्रभु नहीं है, और संप्रभु है तो हमारी संसद के जो नियम बनाए जाते हैं उनमें जुडिशरी के साथ क्लैश क्यों होता है? आप देखो न्यायिक सक्रियता या वर्तमान समय में आप देख रहे हो कॉलेजियम प्रणाली आ गई, कॉलेजियम प्रणाली की वजह से हमारी सरकार कह रही है कॉलेजियम को खत्म करो, जो भी नियम बनाती है हमारी, हमारे उपराष्ट्रपति जी ने ये तक कह दिया कि सरकार जो हमारे सुप्रीम कोर्ट ने बेसिक स्ट्रक्चर का ढांचा दे रखा है, इससे हमारे संसद को बड़ी दिक्कत हो रही है। कोई भी नियम बनता है नियम हो जाता है। तो देखो कैसे आया, मेंस प्रेडिक्टेबल है। कैसे प्रेडिक्टेबल है? 26 नवंबर की बात दिसंबर 30 दिसंबर के पेपर में पूछ ली, 30 या 31 दिसंबर को पेपर था इनका शायद सर, ऐसे दिसंबर में था, पूछ ली। तो रिलेटेड है, मेंस में हम आपको एकदम प्रोजेक्टेड बता देंगे, यहां से प्रश्न आएगा, ऐसे ऐसे करना है। तो देखो इसमें आपको बताना है ब्रिटिश संसद क्यों संप्रभु है, क्योंकि ब्रिटिश में क्या है, अलिखित संविधान है, लिखित संविधान तो है नहीं, और ट्रेडिशन है, परंपरा है, प्रथा है, तो उसके साथ आपको रिलेट करना है। तीन चीजों को जोड़ के लिखना है, न्यायपालिका और संसद के बीच में वर्सेस का पॉइंट आ जाएगा, और ब्रिटिश के संसद और भारतीय संसद के बीच में क्या अंतर है, ये दो चीजें आपको समझनी है, ये दो चीजें आपको बतानी है, क्वेश्चन को आप टैकल कर ले जाओगे। पीटी में क्या है, भारतीय संविधान की विशेषताएं। अब विशेषताओं में क्या था कि भारत में संघीय सरकार है, भारत में पार्लियामेंट्री फॉर्म द गवर्नमेंट। अब पार्लियामेंट्री फॉर्म द गवर्नमेंट में क्या होता है, उसकी विशेषताएं क्या है, पीटी में क्वेश्चन पूछा गया सर। तो चीजें एक ही हैं, बस एप्लीकेशन पर ध्यान देना है और टेंशन लेने की जो देखो सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। अब देखो केंद्र राज्य संबंधों की समस्या और भविष्य में इसकी संभावनाओं की चर्चा कीजिए, जांच कीजिए कि सहकारी संघवाद के अनुरूप समस्या को रचनात्मक रूप से कैसे संभाला जा सकता है बिहार के विशेष संदर्भ में। मतलब दो प्रश्न है सर, वही वाला, एक तो केंद्र राज्य संबंध की स्टैटिक पूछ लिया, फिर बिहार का संदर्भ पूछ लिया। और क्यों पूछा आपको पता है, फोर्टीन फाइनेंस कमीशन की रिपोर्ट आई, बिहार ने कहा हमारे साथ तो आप पैसा हमें कम दे रहे हो, बिहार सरकार ने कहा विशेष राज्य का दर्जा दीजिए। कोविड की समस्या खड़ी हुई, बिहार सरकार ने बोला कि भैया हमारी सरकार मदद नहीं कर रही है, क्षेत्रीय राजनीति जो इस प्रकार से बदलती चली जा रही है, कई प्रकार की चीजें। और केंद्र संबंध में कैसे करोगे आप स्टैटिक में, राज्यपाल की भूमिका, राज्यपाल की भूमिका कैसे है, केंद्र के पास अधिक शक्ति है, राज्यों के पास शक्तियां नहीं है, केंद्र के पास अवशिष्ट पावर जो है केंद्र में निहित है, राज्यों के पास शक्ति नहीं है, राज्यों के पास फंड नहीं है। बिहार सरकार कह रही है हमें बजट दो, हमें विशेष राज्य का दर्जा दो, हमें कोविड में मदद चाहिए थी, वो हमें सही से नहीं मिल पाई। और विश्वविद्यालयों की मांग कर रही है बिहार सरकार, विश्वविद्यालय यूनिवर्सिटीज दो हमें। तो ये सारी चीजें आप केंद्र राज्य संबंध के परिप्रेक्ष्य में मेंशन कर लीजिए सर,
इसमें ना आप लोग आपस में चर्चा कीजिएगा। देखिए एक इसमें ना हम लोग एक नया फैसिलिटी जोड़े हैं, आपको इन्फॉर्म कर देते हैं कि जितने लड़के पहले क्या होता था ना, पहले संस्थाओं में कि कोई लड़का मेंस लिखा, आप में से ही कोई लड़के पास होते हैं, उसी में से कोई टॉप कर देता है, तो पता ही नहीं चलता कि वो क्या लिख रहा है क्या नहीं। तो हम लोगों ने आपको ऐसी फैसिलिटी दी है कि website पे जाके आप चेक कीजिएगा कि जिस टॉपिक का आंसर आप लिखे हैं उसी आंसर को बाकी लड़कों ने क्या लिखा है, चाहे उसमें पांच हजार लड़के क्यों नहीं, आप देखते चलिए देखते चलिए उसमें रिव्यू कैसे आगे आके हम लोग भी उसमें फिल्टर कर देंगे कि ये ये कॉपी अच्छे लड़कों की, आप वहां जाके चेक कर सकते हैं। दूसरा, जैसे सर यहाँ कर रहे हैं, अब ना लास्ट जब जब आप पढ़ लेंगे तो मेंस में आप डिस्कस करके आइएगा, फिर हम लोग भी डिस्कस कर लेंगे यहाँ पे, समझ में आ गया? आप भी आप भी देखिएगा कि कहाँ क्या चीज़ हो जाता है, हम लोग भी। जैसे हमारा संविधान कहना चाहता है कि राज्य के पास पावर रहना चाहिए और केंद्र के पास अलग पावर रहना चाहिए, लेकिन संविधान यही कहता है कि इमरजेंसी में सारा पावर केंद्र को दे दो, लेकिन केंद्र सरकार क्या सोचती है, सब हमेशा पावर मेरे ही पास रह जाए, ये उसकी मेंटेलिटी है। और राज्य सरकार कहती है कि ससुरा जब इमरजेंसी नहीं है तो हम तुम्हारा पावर देंगे नहीं, हमेशा इसी बात पे टकराव होता है, राज्यपाल को भेज दिया जाता है, विधेयक को नहीं पास करते हैं, तो कहाँ कहाँ क्या चीज होती है। तो ये हम लोग आपस में जब डिस्कस करेंगे ना तो डिस्कसेशन तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, क्योंकि तब तक आपके अंदर भी क्लियरिटी होनी चाहिए, क्योंकि हम लोग जब डिस्कस करेंगे तो हाई लेवल पे तो हाँ हाँ हाँ
आपको क्लियरिटी। अभी सर इस प्रश्न को टैकल करेंगे तो आप राज्यपाल पढ़ चुके हो, आप जो है सक, वो, आप जो है सारी जो डिवीजन की शक्ति पढ़ चुके हो, केंद्र लिस्ट में कितने विषय हैं, राज्य विषय में कितने विषय हैं, सब पढ़ चुके हो। इन सारी चीजों को जब पढ़ लोगे, केंद्र और राज्य को पढ़ लोगे, पार्ट पांच और पार्ट छह, तब समझ आएगा ना कि संबंध क्या है, तब तो जान पाओगे ना।
सिक्सटी सेवन पूछा था,
हाँ सर, सिटीजन ने पूछा है, सारे सिटीजन के क्वेश्चन है जो मैं करा रहा हूँ इनको। अगला देखो, भारत के राष्ट्रपति की भूमिका परिवार में उस बुजुर्ग के समान है। सिक्सटी सिक्स ने पूछा था प्रश्न, आपको अच्छे से पता होगा, ये भी टैकल आप लोग कर ही चुके होंगे। भारत में क्षेत्रीय राजनीतिक दलों को उदय का वर्णन कीजिए। क्या आपको लगता है कि क्षेत्रीय आकांक्षा और राष्ट्रीय एकता को संतुष्ट करने के लिए क्षेत्रीय राजनीतिक दलों का अस्तित्व अच्छा है? अपने उत्तर के समर्थन में तर्क दीजिए। अब सुनो, ये भी आपको समझाया जाएगा कि तर्क, विवेचना, मूल्यांकन, स्पष्टीकरण, टिप्पणी, इन सब में क्या अंतर होता है। ये तो मेन चीज है, ये तो मेन चीज है। इसी को बच्चा क्या करता है, उसने पूछा समर्थन में तर्क दीजिए। अब कुतर्क दे देते हैं, अप, अपनी बात लिख देते हैं, विवेचना कर देते हैं, <laughs> तो उसे ये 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 नहीं पढ़ते एकदम।
ये नहीं पढ़ते हैं तर्क में
तुलना कीजिए, ये सब पढ़ना पड़ता है। तो देखो भारत में क्षेत्रीय दल, अब आप देखो आरजेडी है, जेडीयू है, रीजनल पार्टी सर बन रही है, कब क्यों बन रही है? क्योंकि केंद्रीय जो सत्ताधारी पार्टी है वो क्षेत्रीय कहीं ना कहीं आकांक्षाओं को पूर्ण नहीं कर पा रही है, कर ही नहीं पा रही है पूर्ण, इसीलिए क्या है दलों की उत्पन्नी हुई।
नहीं किया।
अब क्या आपको लगता है कि क्षेत्रीय आकांक्षा और राष्ट्रीय एकता को संतुष्ट करने के लिए क्षेत्रीय दलों का अस्तित्व अच्छा है? अब ये कह रहा है कि भाई क्षेत्रीय पार्टी क्या करती है, अपनी बात लेकर हमेशा सामने आ जाती है, तो क्या इससे राष्ट्र की एकता को क्या प्रभाव पड़ेगा?
आपको इस तरीके से जोड़ के प्रश्न को लिखना है। और मैंने क्या कहा था सर, मैंने सिलेबस में बताया पॉलिटिकल पार्टी एक टॉपिक था, पॉलिटिकल पार्टी टॉपिक था। तो अब आप देख लो, ये भी उसी में से है जो मैंने बताया, ये भी उसी में से है जो मैंने बताया, बिहार के विशेष संदर्भ में केंद्र राज्य संबंध उसी में से है जो मैंने बताया, सिलेबस में टॉपिक आपको दे रखा है। और ये भी आप देखिए संसद का स्वायत्त विधानमंडल, ये भी उसी में से जो मैंने आपको समझाया। अब आप नए पैटर्न में जब जाओगे तो उसमें क्या होगा, नए पैटर्न में आप देखेंगे कि आपको शॉर्ट आंसर ही मिलेंगे कंपलसरी क्वेश्चन में। फिर आपको टैकल करने के लिए आपको बुलेट्स पॉइंट लिखने होंगे, कैसे प्रश्न को टैकल करें, कैसे उसकी रूपरेखा बनाएं। देखो एक बात जान लो बाबू, हर बच्चे को नॉलेज होती है। मैं आपसे कह दूं कि राष्ट्रपति के बारे में लिखो, पूरा क्लास सर नॉलेज होगा राष्ट्रपति के बारे में, लेकिन लिखना अलग कला है। उस मैं कहूँ पंद्रह मिनट के अंदर लिख के दो तो कैसे खाका बनाओगे, तो इसे कहते हैं ब्रेन स्टॉर्मिंग। ब्रेन स्टॉर्मिंग अलग आर्ट है। इसके लिए हम क्या करेंगे सर, क्वालिटी इनरिचमेंट प्रोग्राम जो हम चर्चा कर रहे थे कि क्यूईपी, क्वालिटी इनरिच कैसे होगी आंसर राइटिंग की, वो तुम लोगों को जो एकदम बेहतरीन तरीका से एकदम परिपक्व की जाएगी। पर पहले आप पीटी को एकदम सॉलिड कर लो, जब तक जानोगे नहीं। अब मैं पढ़ाऊंगा विधानमंडल नहीं है सर, पढ़ाएंगे संसद, संसद जानते नहीं, आधा बच्चा नहीं जानता विधानमंडल क्या होता है, आधा बच्चा नहीं जानता कि संप्रभुता क्या होती है। अब संप्रभुता नहीं जानोगे तो कैसे काम चलेगा। तो पीटी को एकदम सॉलिड करके मेंस के साथ जोड़ के दोनों को एकदम एक खाने में लेके फिर आप मानो कि Polity टेंशन करता हूँ। सर इस बार तो एक और कमाल हो गया। इस बार क्या हुआ कि Polity चार क्वेश्चन तो इसमें पूछ लिया, दो क्वेश्चन जो है Current Affairs में पूछ लिया आईआर के, Polity से एकदम हूबहू जोड़ के, तो सॉलिड सब्जेक्ट है। इसमें कोई गलत प्रश्न आप कर दोगे तो फिर गड़बड़ हो जाएगी, फिर मामला आपका खराब हो जाएगा। इसीलिए एकदम बेहतरीन तरीका से करके काम करना है और पूरा आंसर राइटिंग कैसे करनी है, उसका स्कीमा कैसे देना है। तुम लोगों को दिल्ली की वो सबसे बेहतरीन चीज़ें देंगे हम, जो एकदम यहाँ यहाँ बहुत कम लोगों के पास है। आप देखिएगा इस चीज़ को सर, तो बहुत बढ़िया इनका जो है चीज़ें हम डेवलप करके इनको देते जाएंगे। इस सिलेबस में प्रिंट आउट वगैरह सब इनको मिल ही जाएगा सर प्रॉपर तरीके से। करंट के टॉपिक आपको अलग से मिल जाएंगे, तो घबराने की कोई आवश्यकता नहीं है, कोई आवश्यकता घबराने की किसी भी चीज़ में आपको बिल्कुल है नहीं, एकदम संतुष्ट रहिए। और बेसिक से Polity को एकदम कवर करेंगे, बेसिक से एडवांस लेवल तक चढ़ते चले जाएंगे चीज़ों को लेकर, ठीक है। आइए सर और बताइए कुछ आप।
देखिए आप लोग को ये वाला चीज़ें तो समझ में आ गई कि हम लोग कैसे कैसे इस चीज़ों को लेके आगे बढ़ेंगे। तो ये देखिए, क्योंकि ना आप लोग को डे वन से अगर आइडिया रहेगा कि हमको मेंस में क्या लिखना है और पीटी में, पीटी में तो सब चीज़ पढ़ना है, स्पेसिफिक सब चीज़ों को लेके पढ़ना है। यहाँ पे मेंस में क्या है कि उसी के हिसाब से आगे बढ़ना है। तो जैसे जैसे हम लोग पीटी में पढ़ाते चलेंगे वैसे वैसे आपको मेंस के हिसाब से आपको घर पे प्रैक्टिस करते रहना है यहाँ पे, ठीक है। ये सारी चीज़ों को आपको ब्रेन मैपिंग कैसे देना है, स्ट्रक्चर क्या करना है, ये आपको पीडीएफ फॉर्म में दे दिया जाएगा। इसको अभी आपको अपलोड कर दिया जाएगा, क्लास खत्म होगा तो अपलोड कर दिया जाएगा, बाकी जो क्लास वाले हैं उन लोग को ये चीज़ें को प्रोवाइड करा दिया जाएगा यहाँ पे, ठीक है। अब पीटी के बारे में भी आप समझ जाते हैं। देखिए पीटी के बारे में समझने में क्या चाहिए, पीटी में तो सब पढ़ना है, सीधी सी बात आपको बताते हैं कि पीटी में सब सिलेबस मतलब क्या, राष्ट्र उठाइए, संवैधानिक विकास की प्रक्रिया उठाना है और उसके बाद से ले पूरा पढ़ते जाना है, ऊपर ऊपर से पढ़ना है, ऊपर ऊपर से, जैसे हाँ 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 हाँ
सब पढ़ना है। ट्रिक हम बताते जाएंगे, याद करने की ट्रिक, कैसे याद करना है, कौन कब आया, कौन कैसे हुआ, क्या चीज़ें हैं, संविधान में क्या पढ़ना है, कैसे संविधान लिखा गया, कब लिखा गया, कितने पेन, सब सब चीज़ें आपको जानकारी मिल जाएगी।
हम्म बिल्कुल। तो वो आप लोग के लिए दिक्कत नहीं है। अभी इसमें कुछ लड़के हैं ना, देखिए आप में से क्या है, कुछ लड़के हैं सब खखोरने वाला टाइप का कुछ, उसका ना चार साल से पाँच साल से नहीं हुआ है। <laughs> अब उसको बेसिक बताने के बाद ना वो गुस्सियाने लगता है, कहता है कि भैया हम चार साल से कर रहे हैं। तो जो चार साल वाला जो बुढ़ा गया लोग, वो लोग भी ध्यान से समझो कि कहाँ कहाँ चार साल से गलती हो रही थी। Polity में ये क्वेश्चन का जो एरिया है ना, ये यहीं से आएगा, यहाँ से न्यायिक जैसे आपात प्रबंध हो गया, संघीय व्यवस्था, क्वेश्चन इसी खाके पे रहेगा, इसी स्ट्रक्चर, इसी सबको तो बनाने में टाइम लगता है।
जैसे लिखा है वैसे सेम क्वेश्चन पूछ लेता है, सेम क्वेश्चन, स्ट्रक्चर नहीं बदलता।
क्वेश्चन अलग होंगे, क्वेश्चन का स्वरूप अलग होगा, लेकिन क्वेश्चन डिराइव इसी एरिया से होंगे, यही एरिया से आपको आएगा। राज्यपाल, जैसे केंद्र राज्य संबंध पूछा था तो उसी में आ जाता है राज्यपाल की शक्ति। केंद्र राज्य संबंध में आ, अभी आया भी था, और यहाँ केंद्र राज्य संबंध में राज्यपाल वाला ही देखिए, केंद्र एवं राज्यों के बीच में भूमिका, ये यहाँ पहले से लिखा गया है कि आपको ये चैप्टर पढ़ना है, तो ये पहले से लिखा है कि ये चैप्टर पढ़ना है, और साथ साथ ये लो भैया केंद्र एवं राज्य की भूमिका, यही उठा के इस बार का चिपका दिया आपको मेंस में क्वेश्चन यहाँ पे।
और लो आ गया,
तो पीटी एक ऐसा चीज होता है ना जहाँ से एग्जैक्ट आंसर आते हैं सब, ये एकदम मैथ की तरह कि यहाँ देना है आपको तो आंसर आपको एकदम दे देना पड़ेगा, ठीक है।
दे देना।
तो अब चीज़ों को पहले तो एक, एक, एक आध क्लास में आप भी एडजस्ट होते हैं, ठीक है, क्योंकि हम लोग के पढ़ने का तरीका, आपके पढ़ने का तरीका थोड़ा सा एक बार ट्यूनिंग बैठ जाती है तो एकदम बेहतरीन ढंग से हो जाता है। तो ये आपको पूरा ये वाला
और पीटी में अभी सर क्या है ना, जैसे पी क्या, हाँ वो तो आंसर राइटिंग का था, हम्म, आंसर राइटिंग का स्लाइड था ये वाला, आंसर राइटिंग कैसे करनी है, विकेंद्रीकरण किस तरह से हुआ, लोकतंत्र का, ये उसका था पूरा सिलेबस, क्वेश्चन भी थे इसमें ना।
एक ये स्लाइड है ना, अच्छा हाँ हाँ, ये आंसर राइटिंग वाला था ये वाला, अच्छा हाँ हाँ चलिए हाँ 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 एक बार तो पीटी का सर देखिए बाबू, हम लोग तो आपको बताते हैं, एक बार आप ट्यूनिंग बैठ जाती है ना तो फिर इजी हो जाएगी आपको समझने में।
तो मेरे को पीटी का बताता हूँ सर एकदम थोड़ी सी चीज़ें,
एक बार पीटी का समझ जाते हैं कैसे क्या होगा, उसके बाद एक छोटा सा टॉपिक स्टार्ट कर लेते हैं आज, क्योंकि जैसा भी हो बड़ा छोटा को छोड़िए, आज स्टार्ट है तो आज थोड़ा सा छोटा सा टॉपिक स्टार्ट कर देंगे हम लोग, और उसके बाद से हम लोग एकदम रेडी फुल फ्लेजेड से क्लास स्टार्ट करेंगे आज ही से। तो थोड़ा सा आपको भी पता होना चाहिए कि देखिए Polity का अप्रोच अलग है, निबंध का अलग है, मैच मत कर दीजिएगा कहीं पे भी ना तो गड़बड़ा जाएगा। निबंध वाले सर अलग बताएंगे, हमारे पास Geography में आएंगे हम अलग कहानी सुनाएंगे आपको। <laughs> Geography में ये लिखना होता है, और वो कहानी जाके आप चिपका देंगे Polity वाले में तो फिर बाहर चले आएंगे। सब चीज़ का अलग होता है ना, जैसे अप्रोच अलग है।
अप्रोच अलग है।
देखिए चीनी हर मीठे चीज़ में पड़ता है, लेकिन चाय में अलग रेशियो में पड़ेगा, रसगुल्ला में अलग रेशियो में, खीर में अलग रेशियो में, सब चिपका दो एक के में रेशियो में तो फिर मेहमान भाग जाएगा वहाँ पे, इसलिए अलग अलग होता है। तो अभी हम लोग ना थोड़ा सा पीटी के बाद थोड़ा सा चर्चा, देखिए पीटी में अभी हम आपको एकदम सीधी बात में बताएं तो ये कुछ चर्चा वर्चा का नहीं, मतलब सीधी से बात है, पीटी में संवैधानिक विकास से उठाएगा क्वेश्चन और एकदम लास्ट तक पूछ देगा आपको पूरा का पूरा तुलनात्मक।
कहीं भी कुछ भी।
फिर आईआर जाके मत एमएन से पूछेगा इंटरनेशनल रिलेशन आईआर वाले में। तो अभी थोड़ा सा पीटी का अप्रोच देख लेते हैं। सर माइंड मैपिंग मैपिंग कैसे बताएंगे, कुछ ट्रिक्स वाले होते हैं तो खैर आप लोग मेंस एक साथ पढ़ते जाएंगे ना ट्रिक्स आपको छोटा लगने लगेगा, जैसे ट्रिक्स को कह देंगे अरे हटाओ भैया हम लोग बहुत आगे निकल चुके हैं, लेकिन बताना हम लोग का काम है तो बताना है, क्योंकि सारे लड़कों का स्टैंडर्ड एक जैसा नहीं रहता।
हाँ बिल्कुल हमारा काम है सर।
तो आज हम लोग एक छोटा सा टॉपिक स्टार्ट कर देते हैं सर, और थोड़ा सा पीटी पे हल्का सा चर्चा करके कि आप किस तरह से इसको ट्विनिंग मैच करेंगे, बाकी हम आपको कैसे बताएंगे वो हम आपको अपने से बता देते हैं, क्योंकि आप लोग हमारे विद्यार्थी हैं लोग, तो हमको पता है कि आप कोने नट से कितना नंबर सलाई रिंग से आप लोग खुलेंगे और कितना नंबर सलाई रिंग से आप कसा जाइएगा यहाँ पे, ठीक है।
हाँ सर
तो आप लोग थोड़ा सा सर से भी ट्यूनिंग मैच कर लीजिए, बाकी हम और दोनों लोग एकदम प्रॉपर करेंगे। आप लोग के पास जो ये दो दिन का आराम मिला है ना, ये आराम हराम होने वाला है दो दिन के अंदर। अभी आपका निबंध प्रॉपर चलेगा, Polity प्रॉपर चलेगा, और फिर अब साइंस प्रॉपर स्टार्ट हो, बहुत बड़ा हो गया है।
दिखाई दे रहा है आप लोगों को? दिखाई दे रहा होगा कलर तो कलर दिख तो रहा है ना, ये काला इसमें
हाँ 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 एकदम बढ़िया दिखेगा। अच्छा ये वाला सेलेक्ट कर लिए क्या?
कोई भी कर लेते हैं, ये कर लेते हैं,
ये
कुछ भी कर लेते हैं।
ये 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 ज़्यादा ठीक रहेगा, ये वाला, ये सराफत से चलता है <laughs> ऐसे डिजाइन बनाने लगता है यहाँ पे फूल पत्ती में।
अच्छा
तो सर ये लीजिए, और बाकी आप एक छोटा सा टॉपिक स्टार्ट करेंगे, उस टॉपिक को समझेंगे, और सारे लोग आज जो टॉपिक पढ़ाएंगे ना उस पर जाके किस तरह से डिस्क्रिप्टिव लिख के चिपका दीजिएगा, कहाँ पे website पे जाइएगा, आंसर राइटिंग वहाँ लिख के करेंगे तो सबमिट भी हो जाएगा वहाँ पर। दीजिए सर।
देखो भाई, जो पीटी है ना, पीटी, एक बात तो आप देख लो, आप खुद पेपर दे रहे हो तो लक्ष्मीकांत का जो था कि लक्ष्मीकांत पढ़ के BPSC का पीटी कर लेंगे या ल्यूसेंट पढ़ के कर लेंगे, तो अब ये मामला चला गया, ये मामला बाहर हो गया। मैं तो देखो Polity की शुरुआत एकदम करता हूँ Polity नाम के वर्ड से। आप इसी का डेरिवेशन अगर ड्राइव नहीं कर पाए ना कि Polity वर्ड का डेरिवेशन क्या है, तो बबुआ पूरा मामला ही खराब है। ये समझो, जैसे Polity लिखा है तो Polity वर्ड मान के निकलो, ये पोलिस से निकला, तो पोलिस क्या था, पोलिस क्या है, तो Polity में पोलिस क्या होता है, पोलिस होता है सिटी स्टेट। अब आप मेरी बात को समझना, मैं आपको बहुत बेसिक सी बात समझाऊंगा कि लक्ष्मीकांत भूल जाओ, जब मैं पढ़ाऊंगा तो लक्ष्मीकांत तो तुम पंद्रह लोग से थोड़ा बहुत उसमें मिल रहा है, कुछ मिल ही नहीं रहा है, कहाँ से सब चल रहा है। तो polity, polis, city state, city state का मतलब क्या हो गया, शहर राज्य। पहले मेरी बात समझो, तुम तुम्हें कॉन्सेप्ट समझाता हूँ, तुम्हारे दिमाग को एकदम क्लियर करता हूँ। देखो हमने लिखी यहाँ राज व्यवस्था, बोलो हाँ या ना, लिखी ना राज व्यवस्था। अब ये जो राज है ना, इसको ही आप लोग राज्य बोलते हैं, इसी नाम को आप बोलते हैं सिटी स्टेट। सबसे पहली बात समझो, व्यवस्था, क्लास की व्यवस्था की बात करूं, शहर की व्यवस्था की बात करूं, गांव की व्यवस्था की बात करूं, व्यवस्था, इसमें दो चीजें, Polity राज्य व्यवस्था, राज्य की व्यवस्था के बारे में जिसमें पढ़ते वही तो Polity है, है कि नहीं है? अब व्यवस्थाएं कैसे चलती हैं? सर की क्लास में आप बैठते हो तो आप, आप जो लोग आते हो क्या कहते हैं कि लड़कियां सब ये लोग आगे बैठेंगी, लड़का पीछे बैठेगा। तो जो आगे नियम है, तो व्यवस्था का मतलब नियम, और नियम चलाने के लिए नियम चाहिए। अब नियम चाहे लिखित हो चाहे लिखित हो, तो व्यवस्था हमेशा नियमों के माध्यम से चलती है। और राज्य व्यवस्था के नियम कहाँ लिखे रहते हैं? संविधान में। तो अब आपको ड्राइव करके बताओ तो क्वेश्चन कैसे फंसेगा। यहीं से, यहीं से थोड़ा सा पॉलिटिकल साइंस को लेकर क्वेश्चन पूछा गया BPSC में कि Polity पॉलिस हो गया, इसका मतलब है शहर राज्य हो गया। लेकिन सर एक बात बताइए, इसका अध्ययन क्यों करते हैं Polity का, इसका कॉन्सेप्ट क्या है, क्यों आप Polity पढ़ते हो, रीजन क्या रहा? इसका रीजन रहा कि जब जनसंख्या बढ़ने लगी, देखो समझो कॉन्सेप्ट, किसी गोले पे पहले कोई दो ठो आदमी पैदा हुए, अब क्या हुआ कि दो पैदा हुए तो फिर दो से तीन हुए, तीन से चार हुए, चार से पांच हुए, जनसंख्या बढ़ने लगी, जनसंख्या बढ़ने लगी, तो लोगों ने आपस में लड़ाई होने लगी। आप किसी कमरे में अकेले रहते हो रूममेट के साथ, अब वो एक है और तुम एक हो, दो तीन दोस्त आ गए, कहेंगे सब मामला गड़बड़ कर दिया, हमारी लाइफ स्टाइल खराब कर दी। तो जैसे ही जनसंख्या बढ़ी, लोगों ने कहा नियम चाहिए, नियम, और नियम को लागू करने के लिए किसकी आवश्यकता पड़ी? व्यवस्था की। इसका मतलब यानी मैं इस सब्जेक्ट को दो पार्ट में तोड़ूंगा, आप समझिए। मैंने एक बात बताई आपको, मैंने कहा एक तो सिटी स्टेट, यानी एक तो स्टेट की बात करी मैंने, राज्य की बात करी, और एक बात करी मैंने व्यवस्था की, व्यवस्था यानी सिस्टम। अब बाबू एक प्रश्न आपके दिमाग में आएगा, गुरुजी एक बात बताइए, बिहार भी राज्य है, एमपी भी राज्य है, उस राज्य में और इस राज्य में बड़ा अंतर है। भाई बिहार और एमपी जो राज्य है वो हमारे देश जो राज्य है उसके एडमिनिस्ट्रेटिव लेवल पर हमने बंटवारे किए जिससे प्रशासन हो सके। Polity में जो शहर राज्य का कॉन्सेप्ट है ये नेशन स्टेट, नेशन स्टेट समझ में आया? ये नेशन स्टेट का कॉन्सेप्ट है। इसको क्या बोलते हैं बबुआ? इसको कहते हैं राष्ट्र राज्य। अब आप कहें सर कैसे पहचानेंगे राज्य क्या है? BPSC तो छोड़ो, दिल्ली पुलिस में प्रश्न पूछ लिए गए, BPSC ने तो कई बार पूछ लिया कि राज्य को कैसे पहचानोगे? तो राज्य के चार तत्व होते हैं, पहचानने की डेफिनेशन है, चार चीजें होंगी तो राज्य है, नहीं तो नहीं है। पहली हमने क्या बोला, राजू पैदा हुआ, संजू पैदा हुआ, मतलब क्या पैदा हुई? अरे जोर से बोलो, जनसंख्या, पॉपुलेशन। अब जैसे ही पॉपुलेशन पैदा हुई कि सर आपने जनसंख्या पैदा होगी, अब वो जनसंख्या कहीं रहने लगेगी तो आप क्या बोलेंगे सर निश्चित भूभाग। सर आप लोग क्या बोलेंगे, मैं लिखता हूं इसमें भूभाग, यानी सर क्या होनी चाहिए, टेरिटरी। सर तीसरा, भाई तीसरी चीज है सबसे इंपॉर्टेंट। अब एक बात मुझे आप बताना, आपने राजा देखे थे? राजा अभी पचास आदमी रह रहे हैं एक कमरे में और उसमें जगह भी है, अब लेकिन उनका कोई बॉस ही नहीं है, क्या काम किसको करना है, तो सरकार के बिना ये कंट्रोल नहीं होंगे, तो चीज की किसकी आवश्यकता पड़ी? सरकार की। अब देखो सरकार के बाद चौथा चीज निकलती है, अगर सरकार के पास पावर ही नहीं है, सरकार कह रही है कि ये काम करो, लोग कह रहे हैं हम नहीं करेंगे, तो संप्रभुता क्या चाहिए? बोलो छुआ, संप्रभुता। आप इसे क्या नाम देते हो? सोवरेनिटी, संप्रभुता। अब ये बड़ा टॉपिक है। संप्रभुता कई प्रकार की होती है, आंतरिक, बाहरी, कानूनी संप्रभुता, नामात्र की संप्रभुता, वास्तविक संप्रभुता, सब पढ़ाएंगे। अब देखो क्वेश्चन बन गया, निम्नलिखित में से राज्य का कौन सा तत्व नहीं है, निम्नलिखित में से राज्य के कितने तत्व होते हैं। एकदम बेसिक प्रश्न आपके सामने तैयार हो गया। अब ये राज्य हो गया, जहां ये होगा, उत्तर प्रदेश में संप्रभुता है क्या? नहीं। बाबा योगी के ऊपर मोदी जी बैठे हैं, संप्रभु नहीं है। उत्तर प्रदेश राज्य तो नहीं है ना, स्टेट का अलग कॉन्सेप्ट है, नेशन स्टेट नहीं है वो। जनसंख्या, भूभाग, सरकार, जब हमारे देश में अंग्रेज थे तब भी जनसंख्या थी, गोरू चिन्नू मिन्नू सब थे, भूभाग भी था, सरकार भी थी, लेकिन क्या संप्रभु थी सरकार? नहीं, निर्णय ब्रिटेन से होते थे। तो हमारा देश संप्रभु कब हुआ? उन्नीस सौ सैंतालीस में। तो आप कह सकते हैं गुरुजी हमें संप्रभुता 1947 में मिली और अब हमारा ये सर राज्य हो गया। अब देखो मैंने क्या क्या तोड़ तोड़ के पढ़ो, ये राज्य हो गया और यहाँ क्या है? व्यवस्था। अब किसके बारे में बात करेंगे? व्यवस्था के बारे में। इस राज्य की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ाया जाता है, व्यवस्था, सिस्टम। अमेरिका में राष्ट्रपति चार साल का, इंडिया में पांच साल का, रूस में छह साल का। अमेरिका में आप देखो लिखित संविधान है, इंडिया में देखो आप लिखित संविधान है, ब्रिटेन में नहीं है। वहां गणतंत्र है, हमारी कंट्री में गणतंत्र है, ब्रिटेन में गणतंत्र नहीं है। वहां सिर्फ क्या है? पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी है। व्यवस्था, व्यवस्था बड़ी जरूरी चीज है। और व्यवस्था कहां से निकलती है? बोलो गुरुजी संविधान से निकलती है। अरे हाँ या ना? क्योंकि व्यवस्था के लिए क्या चाहिए आपको? सर नियम चाहिए, सर कानून चाहिए। और किसी भी राज्य की व्यवस्था को चलाने के नियम और कानून जहां लिखे होते हैं उसे संविधान कहते हैं। अब लिखे हो चाहे ना लिखे हो, मुझसे पूछें गुरुजी कैसे, ऐसे कैसे, अपने घर की बात याद करो। तुम्हारे घर में सिस्टम है, तुम्हारे घर में सिस्टम है कि भैया बाबा जी के पैर छूने गुरुजी सुबह सुबह जाके और पिताजी का आशीर्वाद, और डेली का सौ रुपया मिलेगा खर्च करने के लिए, पचास मिल जाए बहुत बड़ी बात है। व्यवस्था है, कहीं लिखी है? नहीं लिखी, तो जरूरी नहीं व्यवस्था कहीं लिखी हो। इस आधार पर संविधान दो प्रकार का होता है, लिखित संविधान और अलिखित संविधान। लिखित संविधान और अलिखित संविधान, यानी जरूरी नहीं है नियम लिखे हो, पर व्यवस्था का होना जरूरी है। अब अब जब पीटी में आप पढ़ोगे तो यहीं से पांच छह क्वेश्चन बन जाएंगे।
आपने आज तक सुना सिर्फ ब्रिटेन का संविधान अलिखित है, ब्रिटेन का नहीं, अब सब नहीं पूछता, सऊदी अरब का संविधान अलिखित है, न्यूजीलैंड का संविधान अलिखित है, कनाडा का संविधान अलिखित है। अब आपको इसे कनाडा का अलिखित कैसे हो गया, मैं समझाऊंगा। तो लिखित संविधान तो आपने देखा कि भारत का, अभी लिखित अलिखित में क्या अंतर है, भारत का, ब्रिटेन का, अमेरिका का, सब कैसे संविधान है, सब लिखित है। अलिखित ब्रिटेन का, सऊदी अरब का, न्यूजीलैंड का, कनाडा का, ऑस्ट्रेलिया का, ये सब अलिखित है। तो है दिमाग में एक बात आई, सर कैसे लिखित अलिखित का मतलब कैसे हुआ? जहां के देश के लोगों ने नियमों को बैठकर लिखा, अलिखित लिखा, लिखित संविधान। और जहां के लोगों ने नियमों को बैठ के नहीं लिखा, बस वो बाबा करते थे, बाबा के दादा करते थे, दादा के दादा करते थे, वो नियम चले आ रहे हैं, पर नियम लागू हो रहे हैं और चल रहे हैं, अलिखित संविधान। यानी मैं ये कह दूं कि लिखा गया है और इसके बारे में कह दूं कि ये परंपरा पर आधारित है। बोलो हाँ या ना? कोई क्वेश्चन कैसे पूछेगा? शादी ब्याह परंपरा है, है? अब क्वेश्चन कैसे पूछेगा? यहीं से मेंस का क्वेश्चन बन जाएगा सर। अब देखो संप्रभुता, यही जो क्वेश्चन है राज्य की परिभाषा में ही आप पढ़ते हो फंडामेंटल राइट आर्टिकल 19, और आर्टिकल 19 को आप पढ़ते हो जो उसमें साफ साफ तौर पे लिखा हुआ है कि 19 में स्वतंत्रताएं तो हैं, स्वतंत्रता के ऊपर प्रतिबंध भी आरोपित किए हुए कि अगर आपने एसआईपी, सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी और यूनिट जो है हमारी कंट्री की सोवरेनिटी, इंटीग्रिटी, अगर आपने इसको चोट पहुंचाई, एकता, संप्रभुता, अखंडता, तो क्या होगा? आपका आर्टिकल 19 कर्टेल कर दिया जाएगा, रोक दिया जाएगा। ऐसा नहीं कि आप गए और आपने कहा कि हमें मिला है अधिकार, जाओ चाहे दिल्ली, मुंबई, आगरा, लेकिन तुम गए और तुमने जाकर जो है कहीं पर भी चले गए, कहीं पर भी कुछ भी कर लिया, कहीं पर भी ठेला लगा दिया, हम तुम्हारा अधिकार मिला है तुम्हें कि जितना चाहो उतना तेज बोलो, जितना चाहो उतना अपनी भाषण व्यक्ति स्वतंत्रता का प्रयोग कर सको। अब तुम भाषण का प्रयोग तो करोगे दूसरे की चीज को ध्यान में रखते हुए। तो ये इनसे चीजें रिलेट होती हैं। तो मैंने क्या पढ़ाया आपको? मैंने पढ़ाया भारत अमेरिका का संविधान जो इस प्रकार से है। अब जब पीटी में पढ़ते हो तो विश्व में सबसे छोटा संविधान, अब छोटा संविधान अमेरिका का आपने खूब पढ़ा, लेकिन इसमें भी दो डायमेंशन है। छोटा संविधान अमेरिका का अनुच्छेद के बेस पर है, विश्व का सबसे छोटा संविधान शब्दों के बेस पर अलग है। अमेरिका के संविधान में शब्द ज्यादा है। अब BPSC इस लेवल पर अगली बार पहुंचेगी, आगे चल के पहुंचेगी कि सबसे छोटा संविधान शब्दों के आधार पर कौन सा, सबसे छोटा संविधान अनुच्छेदों के आधार पर कौन सा, सबसे बड़ा संविधान शब्दों के आधार पर कौन सा, सबसे बड़ा संविधान अनुच्छेदों के आधार पर कौन सा, विश्व का सबसे छोटे लोकतंत्र का संविधान कौन सा। अब ये डायमेंशन क्या है, अब आप आगे देखो तो होता क्या है बाबू, मेरी बात समझो। जब तुम एक रटी रटाई फिक्स नॉलेज के अंदर घूमोगे तो तुम कभी भी कंपटीशन के साथ आगे नहीं बढ़ पाओगे। क्यों नहीं बढ़ पाओगे? एग्जामिनर थोड़ा चेंज कर देगा, आप फिर अगले साल फिर पेपर दोगे। आपको गए गुरुजी एक बार पेपर और दे लेते हैं, तो एक कमेंट करके आपको बताना है विश्व का सबसे छोटा लोकतंत्र जिसका संविधान है उसका नाम बताओ कमेंट करके।
देखा कितना प्यारा प्रश्न है, ये तो बेसिक बातें थी। चलो हम अब मूल अधिकारों की बात करते हैं और आपको कौन से समझाता हूँ, मीन्स की चीजें लेके चलते हैं, प्री में दोनों रिलेट करते हैं। मैं सर सबसे ज्यादा बच्चों को समझ में आता है एक टॉपिक मूल अधिकार, कर्तव्यों को,
वो Polity पॉलिटिकल साइंस और उस सब में भी अंतर कंफ्यूज हो जाता है।
हाँ वो भी कर देते हैं सर, लीजिए ये भी बहुत अच्छा वो है। सर ने सर ने एकदम जो है मुझे देखो बबुआ, एक होता है Polity, एक होता है पॉलिटिकल साइंस, एक होता है कॉन्स्टिट्यूशन, एक होता है पॉलिटिक्स। हिंदी देखो, राजनीति,
पता नहीं सर कौन सा लाइन से
संविधान, राजनीति विज्ञान। अब देखो आज तुम लोग बोलते हो हर किसी को कि गुरुजी क्लास उसकी चलवा दीजिए, पॉलिटिकल साइंस की क्लास नहीं चल रही है। कुछ बच्चों से फोन करते कहते पॉलिटिकल साइंस की क्लास नहीं चल रही है।
हम बड़ी परेशान करके रखा है चारों को, हम उनको बताते तुमको।
इधर देखो भैया, बहुत सिंपल सिस्टम है भैया। इधर देखो भाई, इधर देखो, इंडिया है, कंट्री है हमारा, देश है, नाम है भारत। मेरा Geography कमजोर है सर, Geography के मास्टर हैं तो मैं गड़बड़ हो सकता है, ठीक है। ये देखो आप, ये इंडिया है। अब हमने कहा राज्य, राज्य का मतलब राज्य से निकाला, अब व्यवस्था, इस देश को चलाने की व्यवस्था के बारे में जहां पढ़ते, राष्ट्रपति होगा पांच साल का, प्रधानमंत्री होगा पांच साल का, सरकार चुनेगी हटेगी, केंद्र की सरकार, राज्य की सरकार, त्रिस्तरीय सरकार का सिस्टम, ये वो सब इस देश की व्यवस्था को चलाने के नियम जिसमें आप पढ़ते हैं वो क्या है? Polity है, Polity. विश्व में विभिन्न व्यवस्थाओं का अध्ययन, इंडिया की व्यवस्था आपने राज्य व्यवस्था में पढ़ ली, अमेरिका की, इंग्लैंड की, फ्रांस की, ब्रिटेन की, जर्मनी की, जहां व्यवस्थाओं पर ही रिसर्च होती है। अब एक बात सोचो, अमेरिका में प्रेसिडेंट चार साल का और रूस में छह साल का, हमारा सर पांच साल का, अब कौन सा अच्छा है? तो जहां व्यवस्थाओं में कंपैरेटिव अध्ययन होता है उसे क्या कहते हैं? राजनीति विज्ञान। तो political science is science of state, where you study different uh, different comparative political constitutions, जहां विभिन्न व्यवस्थाओं का अध्ययन करोगे आप, सिर्फ इंडिया नहीं, सब पढ़ने वहां पे।
मेंस में चला जाता है, मेंस लेवल पे चला जाएगा ये, ये मेंस में चला जाएगा ये,
हाँ, ये मेंस लेवल पे चला जाएगा, आईआर के साथ आ जाएगा, फिर जुड़ के कंपैरेटिव पॉलिटिक्स में आ गया लेसन आईआर के साथ।
और इसमें हो जाएगा इंटरनेशनल रिलेशन।
संविधान क्या है? अब देखो ये बहुत बड़ा बच्चों का सर गुरु संविधान क्या है? देखो भैया, संविधान में और Polity में बड़ा डिफरेंस है। संविधान एक फिक्स नियमों की किताब है, संविधान एक किताब ही है, उसमें नियम लिखे। तो कॉन्स्टिट्यूशन है ये book of rules where the rules of system, जहां व्यवस्था के नियमों को संकटित किया गया है या संकलित किया गया है उसे संविधान कहते हैं। अब मेरी बात समझना कैसे, अब समझो देखो कैसे।
हमारे संविधान में आप कहते हो गुरुजी बताइए संविधान में बहुत चीजें नहीं लिखी हैं, जैसे कि लोकसभा के सर जो नियम है, रूल्स हैं, वो संविधान में नहीं दे रखे। लोकसभा कैसे चलती है वो राज्य व्यवस्था में हम पढ़ते हैं। तो व्यवस्था बड़ी है, संविधान में कुछ संविधान में तो नियम दिए, तो ये क्या है? ये नियमों का संग्रह है, यानी देश की व्यवस्था को चलाने के नियमों का संग्रह जहां लिखा होता है उसे आप क्या कहते हैं? इसको कहते हैं आप संविधान, नियमों का संग्रह। सिंपल सिंपल। पॉलिटिक्स क्या है? ये तो बड़ी काम की चीज है, बड़ा मजे से सुनेंगे आप इसे। सुनो, application of polity is called politics. राष्ट्रपति होगा कैसे बनता है, राजनीति है भैया। राष्ट्रपति पांच साल के लिए होगा, एप्लीकेशन पॉलिटिक्स है। प्रधानमंत्री का चुनाव होगा, कैसे होगा, किसको बिठाना है किसको हटाना है, बिहार की सरकार गिरा दी, वहां की गिरा दी, यहां की गिरा दी, तो ये साइंस है। और ये क्या है? Technology है। Technology एक तरह एकदम Technology है, तो ये साइंस है। तो ये पॉलिटिकल साइंस का एप्लीकेशन, Polity का एप्लीकेशन पॉलिटिक्स है। ये तुम्हें नहीं पढ़नी, ये तुम्हारे सिलेबस में नहीं है, लेकिन हाँ आगे चल के आप देखो मेंस में सभी टॉपिक आता है मेंस में कि बिहार के राज्यपाल की भूमिका। तो बिहार में आप देखो राष्ट्रपति शासन लग गया, हट गया, लग गया, हट गया, या क्षेत्रीय दलों की भूमिका, तो कहीं ना कहीं आजकल आपके मेंस में राजनीति से प्रश्न पूछे जाते हैं करंट के साथ रिलेट करके। लेकिन पीटी में नहीं है सब। पीटी में सिर्फ क्या पढ़ना है, ये पढ़ना है और कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ना है बस। मेंस में ये पढ़ना है और ये साथ में पढ़नी है, मिक्स करके, इतनी सी बात है। अब सर ने कहा अधिकारों के बारे में, देखो गलती तुम लोग क्या करते हो, क्वेश्चन क्या पूछा जा रहा है BPSC में, तुम लोग अधिकार सबको आता होगा, कर्तव्य किसी को नहीं आता होगा। सर अधिकार कर्तव्य किसी को याद नहीं होंगे, सब अधिकारी अधिकारों का मामला है। देखो बबुआ, अगर मूल अधिकारों की मैं बात करूं तो हर सामने एक बेसिक सी बात समझते हैं। आप अपने ज्ञान को देखो कि तुम्हें कहाँ कमियां छूट रही हैं। मूल अधिकार जब आप पढ़ते हो तो आजकल BPSC के स्टाइल के एनसीईआरटी स्टाइल है। एनसीईआरटी के फंडामेंटल राइट नहीं पढ़ाती आपको। दो शब्द हैं इसमें, एक शब्द है अधिकार, अधिकार का मतलब है राइट्स। अब प्यारे विद्यार्थियों, मित्रों, अधिकार कई प्रकार के होते हैं। देखो सुनो, प्राकृतिक अधिकार, आप कहें गुरुजी ये क्यों पढ़ा रहे हो, अभी देखो बड़ा मजा आएगा। प्राकृतिक अधिकार, मानव अधिकार, देखो क्वेश्चन भी डायरेक्ट पूछा गया इससे। प्राकृतिक अधिकार, मानव अधिकार, मूल अधिकार और देखो कानूनी अधिकार। अब मेरी बात को समझना बड़े ध्यान से। देखो बउआ, सबसे पहले समझो अधिकार क्या है। अधिकार ये है कि अगर तुमने इस क्लास में एडमिशन ले लिया और हमें फीस दे दी तो सर अब इनका अधिकार बन गया, हमारा कर्तव्य बन गया कि तुम्हें पढ़ाना है और तुम्हारा अधिकार बन गया। अधिकार क्या होता है कि जब आपने किसी को सौंपा उसके बदले कुछ आपको मिला। आप पूछो गुरुजी एक बात बताओ, हमें अधिकार राज्य के विरुद्ध मिले हैं तो हमने क्या सौंपा है? स्वतंत्रता। तुम नहीं जानते जब तुम पैदा हुए थे तो कैसे थे? एकदम फ्री स्टाइल। अभी जब रोड पे जाना फ्री स्टाइल में, पुलिस वाला राज्य आएगा, कहेगा यहां से मोटरसाइकिल हटाओ, साइड में लगाओ। तो राज्य को आपने क्या दे दी? स्वतंत्रता दे दी। राज्य ने बदले में आपको क्या दिया? अधिकार दिया, अधिकार। अब अधिकारों से प्रश्न कैसे बनते हैं? बड़े प्यारे प्यारे। सबसे पहले इंसान जब दुनिया में पैदा होता है तो माता प्रकृति उसे प्राकृतिक अधिकार देती है। क्वेश्चन पूछा गया था, यूपीएससी ने पूछा है, प्राकृतिक अधिकारों का जनक कौन है? John Locke. बेसिक प्रश्न, जब आप पैदा हुए, बच्चा जब पैदा हुआ एकदम रोता है, तेजी से रोता है, तो आप सुनने का अधिकार, देखने का अधिकार, सूंघने का अधिकार, छूने का अधिकार, फीस महसूस करने का अधिकार प्रकृति ने दिए हैं। प्राकृतिक अधिकार है। Theory of natural rights question आ रहा है, इससे आजकल जोड़ के पूछा जा रहा है। एनसीईआरटी का क्वेश्चन है बेसिक। अब ऑब्जेक्टिव कैसे बनोगे? प्रीलिम्स क्या पूछा जाता है? प्राकृतिक अधिकारों का जनक जनक कौन है? John Locke. प्राकृतिक अधिकार कौन प्रदान करता है? प्रकृति। अब एक नई चीज सर देखो, प्राकृतिक अधिकार सिर्फ मानव को प्राप्त नहीं है। प्राकृतिक अधिकार अब आप मेंस में जब पढ़ते हो तो मानव और पशु दोनों को प्राप्त हैं। यानी गंगा को भी अब आपने देखा कि गंगा नदी को भी सर दर्जा दिया गया मानव उसका, क्यों? प्राकृतिक अधिकार। तो अब प्राकृतिक अधिकार मानव और पशु दोनों को प्राप्त है, लेकिन प्रकृति इसकी गारंटर है। मानव अधिकार सिर्फ मानव को प्राप्त है और यूएनओ का चार्टर 1948 इसका गारंटर है। यानी दुनिया में रहने वाला कोई भी मानव, चाहे अमेरिका, चाहे श्रीलंका, चाहे पाकिस्तान, उन सबको 10 दिसंबर मानव अधिकार दिवस आप मनाते हैं। सभी को यूएनओ के द्वारा गारंटेड है कि भैया मानव होने के नाते ये अधिकार आपके पास रहेंगे ही रहेंगे। प्रश्न कैसे बनता है पीटी में? मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? मानव अधिकार का गारंटर कौन है? सिंपल,
भगवान है यूएनओ इसका संबंध इसका
यूएनओ। अब आया मूल अधिकार। अब मामला बदल गया। मानव पशु दोनों के लिए था, ये सिर्फ मानव के लिए था। मूल अधिकार आपके देश का संविधान देता है गारंटर। मतलब तुम कहो पाकिस्तान में जाके कि हमारा अधिकार है कि हम घूमेंगे, वो कहेंगे अच्छा चलो जेल में अंदर चलो, तुम पहले, तुम अंदर थोड़ा सा पहले कुटाई करते हैं तुम्हारी, सिस्टम अलग है भैया। तो ये क्या है कि मूल अधिकार प्रत्येक देश का संविधान वहां के लोगों को देता है, संविधान, संविधान देता है। अब शब्द देखो, नागरिक और हमारा संविधान तो सर खूबसूरत है सर कि अनुच्छेद 15, 16, 19, 29, 30 ये ऐसे हैं, हमने सबको दे दिए। मतलब ये हमारे हमारे नागरिकों के लिए, इसको आप छोड़ दो तो इसके अलावा हमने सबको दे दिए, सब पकड़ लो। मतलब हमारा संविधान इतना खूबसूरत है कि नागरिक और गैर नागरिक दोनों को देता है, लेकिन विश्व का ऐसा संविधान हर कोई नहीं है, कहीं गलती कर दो पाकिस्तान में जाकर या कहीं और जाकर कि दोनों को दिए होंगे। मूल अधिकार सिर्फ हमारे देश का संविधान आपको देता है। तो संविधान ने इसकी गारंटी दे रखी है। और अब सुनो, इसका संरक्षक कौन है? तो इनका संरक्षक देखो, तीनों का संरक्षक मैंने आपको बता दिया कि मानव अधिकार का संरक्षक प्रकृति है, इसका संरक्षक यूएनओ है, और प्राकृतिक अधिकार का संरक्षक प्रकृति है, नेचर है, प्रकृति है, तो इसके नेचुरल लॉज बने, अब अब बन रहे हो, आप देख रहे हो, इसका यूएनओ है। मूल अधिकार का हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है जो गारंटर है, लेकिन प्रोटेक्टर कौन है? Supreme court. कानूनी अधिकार क्या है इनका? ये सब पता है सिस्टम में लगे, सबका बाप, बाप का बेटा, बेटे का बेटा और सबसे नीचे वाला, एकदम प्रकृति में कानूनी अधिकार जो आपको किसी देश के कानून के द्वारा गारंटी दिए जाते हैं, इस कानून के द्वारा। कानून समझे गुरुजी ये क्या होता है? कानून में संविधान में क्या डिफरेंस है? थोड़ा सा डिफरेंस है बस। जैसे समझो, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार, पहले आप सभी जानते हैं कि मूल अधिकार था, लेकिन चवालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1978 में उसको हटाकर अनुच्छेद 301 के अंदर कानूनी अधिकार बना दिया, क्योंकि कानूनी अधिकार के लिए आप सीधे सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 में या 226 में सीधे हाई कोर्ट नहीं जा सकते। तो कानूनी अधिकार और मूल अधिकार में एक डिफरेंस है कि मूल अधिकार का जैसे हनन होता है आप सीधे पहुंच जाते हो सुप्रीम कोर्ट के पास, और कानूनी अधिकार का हनन होता है तो आप जाते हो डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, सेशन कोर्ट, ये कोर्ट, धीरे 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 डिफरेंस है। तो इनको जब जान जाओगे आप, सर ये अधिकार का कॉन्सेप्ट है। आप लोग क्या करते हो सर, ये लोग क्या करते हैं, वो पकड़ते हैं किताब कॉपी और सीधा 12 से 35, 12 से 35 रगड़ दो। तो 12 से 35 समझने से पहले ये सब समझना है। फिर अब देखो ये अधिकार आपको जो दिए गए हैं, अब आप पढ़ेंगे, अब, अब आप पढ़ेंगे मूल अधिकार। तो फिर मूल अधिकार का इतिहास पढ़ो कि हमारे कंट्री के मूल अधिकार से पहले दुनिया में सबसे पहले मूल अधिकार कहां दिए गए, क्यों दिए गए, कहां लिखित थे, कहां लिखित थे, सबसे पहले संविधान में कहां मिले मूल अधिकार। और फिर देखो पीटी के तरीके बताता हूं मैं आपको, वैसे मूल अधिकार पर आ जाता हूं। अगर मैं आपसे कह दूं आगे चल, हाँ जी सर, जी सर, जी सर,
यहाँ पे ना सर देखिए, देखिए बबुआ लोग, आप लोग को हम समझा रहे हैं, तुम समझो। ये कहेगा ना कि सर पीटी का पहले बताइए, मेंस का। देख बबुआ यहाँ पढ़ लो, पीटी निकल गया, ठीक है, अब पूरा रगड़ के रखोगे तो मेंस निकलेगा। जैसे ना ये ये प्राकृतिक नियम, एक्ट ऑफ गॉड, समझे, भगवान मालिक है इसका, नहीं ना भगवान बचाएंगे इनको, कोई सुने हो कि अब संविधान बचाएगा इनको। भूकंप आ गया, मानव जा रहा है, भूकंप में कोई थोड़ी जानवर से लेकर तुर्की में सब, तो सुने हो सुप्रीम कोर्ट बचाएगा भूकंप से। वो प्राकृतिक अधिकार है हमें जीने के लिए, ये सब चीजें। अब यहाँ यूएनओ है, अब देखिए मानव अधिकार, आतंकवादी सबको भी यूएनओ बचा लेता है, सबको बचाता है भैया, यूएनओ पूरा दुनिया पे लागू हो जाता है।
सबको बचाया। और श्रीलंका में लोगों को मारा मारा जाफना वाला जो था।
हाँ, श्रीलंका में जाफना में वो हम लोग नक्शा में पढ़ाए होंगे एलटीटी समस्या, जो लोग मैं पढ़ लिए हैं लोग, लिबरेशन टाइगर्स ऑफ तमिल ईलम।
हाँ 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 तमिल
अफगानिस्तान में अच्छा देखिए यूएनओ कभी ये बहुत अच्छा काम भी करता है। जैसे हम लोग के पायलट अभिनंदन थे, वो पाकिस्तान में उनका जहाज क्रैश कर गया, उसमें यूएनओ भी हस्तक्षेप कर देता रेड क्रॉस के थ्रू, रेड क्रॉस मानवाधिकार के लिए कि भैया युद्धबंदी अगर पकड़ा गया तो आप उसको नहीं कर सकते।
कर देता मानव
अच्छा अच्छा पाकिस्तान का कहना है कि हमने अभिनंदन ये वो ससुरे हमने तुम्हारे तिरानवे हजार लौटाए हैं, तिरानवे हजार, इतना ना खाना खाया था सब ना, तिरानवे हजार फौजी सब कि हमारा चौथी पंचवर्षीय योजना चौपट कर दिया सब, तिरानवे हजार दबा दबा के खाना खाया था सब।
नहीं कर सकते।
तो ऐसा नहीं है, तो कोई यूएनओ भी हस्तक्षेप करता। अभी क्या है ना कि देखिए चूंकि इंट्रो क्लास है तो सर के लिए भी एक तो है कि भाई मतलब अभी अब मूल अधिकार अब आगे पढ़ेंगे तो पूरा डिटेल से बताएंगे आप लोग को, समझ में आ गया।
हाँ डिटेल से
अब जैसे ये ही चीज़ अभी सर बताए यहाँ पे आप लोग को, तो अभी Polity है, कॉन्स्टिट्यूशन है, अभी जब इसमें जाएंगे तो पूरा डिटेल से, जैसे कॉन्स्टिट्यूशन में बोल देता है दो सौ पैंसठ में, आर्टिकल दो सौ पैंसठ में बोलता है कि टैक्स लिया, संसद टैक्स लेगी, ठीक है।
क्या
कहाँ गया, भाग गया या तो दूसरा भागता किधर ही है, खोजना पड़ेगा और इसमें है, इसमें खोजा जाएगा।
केंद्र सर ठीक है,
यहाँ भाग गया, गैप हो गया ना, नहीं नहीं गैप नहीं हुआ, यहाँ गैप हो गया यहाँ।
गायब भी हो गया सर। अच्छा
जैसे ना अभी सर बताया आप लोग को कॉन्स्टिट्यूशन, संविधान, तो संविधान में लिख दिया गया टैक्स लिया गया, जीएसटी लिया जाएगा। जीएसटी का नियम कानून यहाँ पे ले जाकर Polity में बनाया गया। यहाँ पे दस तारीख तक आर वन जमा करना, are to जमा करना, नहीं करिएगा तो हाई फाइन हाउ फाइन। उसका आपको क्या लग रहा है वो संविधान में लिखेगा, बोरा में लेके जाना पड़ेगा संविधान में, कुल बतिया लिख देगा तो <laughs> एक ट्रैक्टर रखना पड़ेगा। चलो तो जो संविधान में जैसे सीबीआई, तो सरकार अपने काम के लिए सीबीआई बना सकती है, पुलिस बना सकती है, बस वो इसमें ले जाएगा।
हाँ उसका स्ट्रक्चर क्या है इसमें?
अब पता चला कि संविधान में प्रमोशन कैसे दिया जाएगा, हवलदार की सैलरी, डीआईजी की सैलरी, कमिश्नर की सैलरी, कुल भर दे संविधान में। हालत संविधान एक शॉर्टकट है, शॉर्टकट। हाँ, पुलिस व्यवस्था रहेगी, राज्य सरकार उसको देखेगी, खत्म। अब पुल अब वो चल जाएगा कहाँ पे, Polity में। अब अब राज्य सरकार अपने हिसाब से पुलिस बनाएगी कि उसका ड्रेस कैसा रहेगा। कलकत्ता की पुलिस का ड्रेस अलग, महाराष्ट्र की पुलिस का ड्रेस अलग, लोगो अलग, सैलरी अलग, बिहार का अलग, यहाँ पे सबका अलग, हमारे यहाँ भी पुलिस का अलग व्यवस्था, इसे चलो भैया यहाँ समझ में गया कि नहीं गया।
बिहार का अलग, बिहार का अलग, सब अलग, राज्य सरकार का
<laughs> तो ये सारी चीजें आपको डिटेल से सर एकदम बताएंगे। कुछ लड़के क्या है ना, वो मतलब उनको लगता है ना कि एक के दिन में वो मतलब अंबेडकर साहब इतना जानना चाहते हैं <laughs> ये भी नहीं होगा। तो अब सर मूल अधिकार के यहाँ तक हम लोग थे, अब मूल अधिकार के बारे में सर आप बता रहे थे, अब इन लोग को मूल अधिकार के बहुत लाइव वाले सब लोग इन समझ में आता है ना, तो तुम लोग इतना ना कमेंटे भर देता है लोग जिसका कोई हद नहीं, सब चीज़ समझ में आएगा। Polity से एक क्वेश्चन छूट गया छूट गया, जान ले लिया जाएगा, यहाँ ले आके इसी में बैठा के थूरा जाएगा, इसी में बैठा के आप।
एक नहीं छूटेगा। जान ले
<laughs>
और सुनो, जब ये समझ रहे हो कि हम इतनी बारीकियों से लेकर चल रहे हैं तो इसका मतलब जान लो बेटुआ कि लक्ष्मीकांत और ब्लूसेंट से काम नहीं होगा, क्योंकि मानव अधिकार, प्राकृतिक अधिकार यहां से लेके चलेंगे, विश्व का पहला संविधान, फिर भारत में प्राकृतिक अधिकारों, भारत में मूल अधिकारों का अधिकार, विश्व में मूल अधिकारों का इतिहास यहां पढ़ोगे, मैग्ना कार्टा कैसे आया, सत्रह सौ नवासी में कैसे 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 आया, अमेरिका में कैसे आया, बिल ऑफ राइट्स क्या था, फ्रेंच रिवॉल्यूशन का क्या था, फिर भारत में मौलिक अधिकारों का इतिहास, फिर आपको पकड़ के लाएंगे कि बेटा अब समझो भारत के संविधान का भाग तीन में मौलिक अधिकार बारह से लेकर पैंतीस तक दिए गए हैं। अब ये क्या है सर जी, आप मेरी बात को समझ रहे हो? देखो तो अब क्या होगा, आप लोगों को क्या रहता है, आप लोग जो पढ़ते हो मौलिक अधिकारों को, आप लोग क्या करते हो, आप लोग ये करते हो कि सर शुरू कर देते चौदह से अठारह, उन्नीस से बाईस, आप लोग एकदम शॉर्ट कर तेईस से चौबीस, पच्चीस से अट्ठाईस, उनतीस से तीस, इकतीस हट गया, और गुरुजी बत्तीस पढ़ा दीजिए, उसके बाद तैतीस चौंतीस से मतलब नहीं है आप लोगों को, आप पैंतीस को भी नहीं पढ़ते। आप कहते हैं ये है सर मौलिक अधिकार, ये है मौलिक अधिकार। चौदह से आप लोग एकदम मौलिक अधिकार के बाद शुरू कर देते हो कि सर ये है मौलिक अधिकार। अब भैया ये मौलिक अधिकार है तो मौलिक अधिकार दिए किसने? आपसे मैं कहूं आपको अधिकार प्राप्त है, आपका अधिकार है, आपका अधिकार है, आपके हाँ जी बिल्कुल है अधिकार हमारा, तो हर अधिकार तो है, अधिकार मिलेगा कैसे, कौन देगा? तो आर्टिकल बारह में इसलिए साफ तौर पे बता रखा है कि ये जो मौलिक अधिकार हैं ये आपको राज्य के विरुद्ध दिए। अब राज्य क्या है? अब मैं राज्य हूं, तुम राज्य हो नहीं ना, तो राज्य की परिभाषा जो आप देखते हैं वो कहां मिलती है? आर्टिकल बारह में मिलती है। अब मन में ख्याल आएगा, गुरुदेव एक बात बताइए, आर्टिकल बारह में राज्य की परिभाषा क्या है? क्या राज्य की परिभाषा में न्यायपालिका आती है कि नहीं आती? नहीं आती। आर्टिकल बारह में राज्य की परिभाषा आप सभी को पता है, संघ की कार्यपालिका, राज्य की कार्यपालिका, संघ की विधायिका, राज्य की विधायिका, और पंचायती राज को भी आप जोड़ दोगे, लेकिन न्यायपालिका नहीं आती। यानी प्रधान से लेकर प्रधानमंत्री और प्योन से लेकर आईएएस ऑफिसर, ये सभी क्या हैं? ये सभी राज्य हैं, सभी राज्य हैं, लेकिन न्यायपालिका राज्य की परिभाषा में नहीं आती। अब तो राज्य क्या हुआ, इसके विरुद्ध आपको मौलिक अधिकार दिए गए। संविधान निर्माताओं को पता था कि जब जब नागरिक अपने अधिकारों का प्रयोग करेंगे, राज्य इनमें डंडा लेके आ जाएगा। आप जब भी अपने मौलिक अधिकारों का प्रयोग करने जाओगे, आपने देखा वो एग्जाम्पल कौन सा, वो वाला रामलीला मैदान वाला बाबा वाला, जिसमें बाबा अपने अधिकार का प्रयोग कर रहे थे और रात में दिल्ली पुलिस आई तो बाबा साइड हो गए, आपको पता होगा, इतने तो आप जानकार हैं। लेकिन कौन आया, कौन आया, कौन आया? राज्य आया, राज्य आया, यही तो आया, स्टेट आया। तो बारह साफ बोलता है कि स्टेट राज्य के विरुद्ध है, और तेरह में साफ कह दिया है कि ये राज्य जो बारह में डिफाइन है, ये कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा, ऐसा कोई लॉ नहीं बनाएगा, ऐसा कोई विधान नहीं बनाएगा जो मौलिक अधिकारों के खिलाफ हो। लो, तो बारह और तेरह most important article, most important article. तो तेरह में साफ है कि कोई ऐसा कानून नहीं बनेगा, ऐसा कोई लॉ नहीं बनेगा जो अगेंस्ट द फंडामेंटल राइट हो, जो मौलिक अधिकारों के खिलाफ हो। प्यारे विद्यार्थियों, यकीन यकीन मानिए, तो लंबे समय से Polity को हैंडल कर रहा हूं, लाखों बच्चों को हैंडल किया है। ये वो चीजें हैं जो आपके दिमाग में छपनी चाहिए। एकदम तेज तर्रार तरीका से कॉन्सेप्ट को ग्रैब करो, फिर देखो कि ऐसे कैसे होंगे। कैसे याद करा दूंगा चुटकियों में। आप मैं अभी मैं आपसे पूछ लूं, अनुच्छेद 19 के सारे के अधिकार बता दो, छह के छह एक क्रम में। बड़ी कठिन डगर है पनघट, एक क्रम में, एक क्रम में। लेकिन आप बता भी दोगे रट रट आगे। मैं पूछूं बिटुआ एक काम कर, बता दिए आप BPSC कहां तक चल रहा है? यहां तक चल रहा है उन्नीस एक ए, उन्नीस एक बी, उन्नीस एक सी, उन्नीस एक डी, आहा। लेकिन कब BPSC इसमें चला जाएगा कि अनुच्छेद 19 पर प्रतिबंध कौन से आर्टिकल में लगा हुआ है? उन्नीस एक ए में। आपको नहीं पता, clause sub clause article 19 one sub clause A का प्रतिबंध उन्नीस दो में लगा हुआ है कि गुरुजी ये सब क्या था? तो पहले ये याद कराऊंगा ए बी सी डी। अब देखो ए है, बी है, सी है, डी है, ई है, एफ नहीं है, एफ खत्म हो गया तो क्या है बच्चा? जी है, जी है। तो देखो एक दो तीन चार पांच छह। अब ये आपने खूब पढ़े, अरे सबको पता है सर ये भाषण की आजादी है, अभिव्यक्ति और भाषण की। मेंस में क्या है, भाषण अभिव्यक्ति में क्या डिफरेंस है, इस पर कैसे पाबंदी लगाई जाती है, क्या मौलिक अधिकार भारत के संविधान में लोगों को जो है एब्सोल्युटली दिए गए या रिलेटिव हैं, इसका मतलब क्या हुआ। एक बार की कहानी बताते हैं। एक बार क्या हुआ, मैं बस में जा रहा था। अब बस में जा रहा था तो मैं देख रहा था कि एक पुरुष बैठा हुआ, दूसरा पुरुष आया तो ऐसे करके बैठे हुए सीट पर, बहुआ एकदम राजा किस तरीके से। उन्होंने कहा भैया साइड हटिए। तो उन्होंने कहा नहीं हम ऐसे ही बैठेंगे। उन्होंने कहा आपकी सीट है ये?
आपने खरीद रखी है कि नहीं सर, नहीं सर। तो क्या निकल के आया? निकल के ये आया कि आपके अधिकार दूसरे से संबंधित है। आप चिल्लाओगे तेज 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 चिल्लाओगे तो दूसरे को डिस्टर्ब होगा, तो आपके अधिकार एब्सोल्यूट नहीं है, सह संबंधित है। आप किसी के अधिकार का हनन कर सकते हो, इसीलिए आपके अधिकारों के ऊपर पाबंदी लगाई गई है। और आप क्या पढ़ते हो? आप ये पढ़ते हो अनुच्छेद उन्नीस एक ए, उन्नीस एक बी, सी के भाषण अभिव्यक्ति। इसको याद करना बड़ा आसान है। महात्मा बुद्ध को सबसे पहले जब ज्ञान की प्राप्ति हुई तो मेरे प्यारे बच्चों, महात्मा बुद्ध ने क्या दिया? बोलो क्या दिया? क्या दिया? भाषण दिया। तो सबसे पहले क्या हो जाएगा? लो आज तुम्हें याद करने का तरीका बताता हूं, फिर कॉन्सेप्ट को पकड़ के तुम्हें समझाऊंगा कि कैसे समझोगे भाषण और अभिव्यक्ति। अब इन दोनों में बहुत बड़ा कॉन्सेप्चुअल डिफरेंस है। भाषण अलग है, मैं तुमसे कहूं अभी आप बड़े अच्छे लगते हो तो भाषण कह दिया, और मैं कहूं आज तो आप अभिव्यक्ति, मैं तो बोला ही नहीं। न्यूज़पेपर में लिखना, राइट टू प्रेस, आरटीआई, सब क्या है? अभिव्यक्ति। अभिव्यक्ति के अंदर आ गया। तो जब आप इसे पढ़ोगे डिटेल में तो बड़ी चीजें पढ़ेंगे। इसमें सुप्रीम कोर्ट के जो केसेस हैं वो इसके अंदर आ जाएंगे। क्यों आ जाएंगे? क्योंकि आप इस बात को जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट हमेशा आर्टिकल 19 को प्रोटेक्ट करने की कोशिश करता है। जब मेंस में लिखोगे तो साथ में जोड़ना पड़ेगा। मैं आपको पीटी में भी जुड़ा के लिखवा दूंगा। तो पीटी में फाउंडेशन बनाएंगे इतना स्ट्रांग कि 50 क्लास में मेंस से बदल देंगे पूरे दुनिया की कहानी। देखो और देखो, अब पहले आपने भाषण दिया, देखो मैं समझाता हूं, सोच के देखो। पहले महात्मा बुद्ध ने भाषण दिया, तो जैसे ही भाषण दिया लोग आए तो क्या बनी? सभा, सभा सम्मेलन। अब गहराई में मत जाना क्योंकि मैं गहराई में इसको समझाऊंगा, समझना बात समझना। सभा सम्मेलन, भाषण दिया तो सभा बनी, और जैसे सभा बनी लोगों ने महात्मा बुद्ध ने भाषण दिया, सभा बनी। सभा से बुद्ध साहब ने, महात्मा बुद्ध ने कहा कि ये अब बौद्ध धर्म का संगठन हो गया। क्या हो गया? संगठन हो गया। भाई पहले भाषण दिया, लोग सुनने आए, और जिन लोगों को इस बात पे यकीन हो गया वो क्या हो गया? संगठन बन गया। महात्मा बुद्ध ने उनको आदेश दिया कि जाओ पूरे देश में बौद्ध धर्म को फैला दो। संगठन ने क्या किया मेरे प्यारे विद्यार्थियों? पूरे देश में भ्रमण करने का अधिकार दिया। जब भ्रमण करने गए तो जहां गए वहां निवास करने लगे, निवास करने का अधिकार प्राप्त हुआ, और बाद में वही क्या बन गया? तो जीविका का स्रोत बन गया। यानी आप ये कह सकते हैं कि राइट टू लाइवलीहुड में आपको बिजनेस करने का अधिकार, आपको किसी भी चीज को व्यवसाय करने का अधिकार, लेकिन डिटेल में नहीं बताया मैंने, ये ट्रिक बता रहा हूं मैं आपको, ट्रिक।
देखो कितना आसान है आर्टिकल 19। मैंने दिया भाषण, लोग आए सभा, सभा से निकला संगठन, मैंने कहा जाओ घूम जाओ कोने कोने में। लोग संगठन में गए, लोग संगठन में गए तो लोग घूम गए। निवास का, देश में भ्रमण करने का अधिकार, निवास करने का अधिकार, और ये क्या बन गया? व्यवसाय बन गया। लेकिन जब आप इसे गहराई में पढ़ोगे, ये पीटी का हो गया, तो बाबू इसके अंदर मैं बहुत गहराई तक लेके जाने वाला। आप में से अभी देखो बहुत बच्चा सोच रहा होगा कि गुरुजी एक बात बताओ, अनुच्छेद 19, हाँ ये टॉपिक तो इसलिए ले लिया मूल अधिकार क्योंकि आपको थोड़ा इंटरेस्ट आता है, नहीं तो मैं तो Polity पी नाम के शब्द से पढ़ाता हूं, पी फॉर Polity, वहीं से ड्राइव करेंगे राज्य व्यवस्था से, सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, और खींचते ले जाएंगे Polity को। ड्राइव, डेरिवेशन, हाई मैथ। इधर देखो, तो अब भारत के अंदर भ्रमण करने का अधिकार अनुच्छेद 19 के अंदर आता है। अंदर अंदर अंदर, मतलब गाना सुना है, जाओ चाहे दिल्ली मुंबई आगरा, कौन सा आर्टिकल है? 19 है। 19 का भ्रमण करने का अधिकार है 19 एक डी में। लेकिन तुम मुझसे कहो कि सर विदेश जाने का अधिकार, तो बबुआ तुरंत मामला अंतर तुम कहो कि जाओ चाहे पेरिस दुबई लंदन, तो आर्टिकल तुरंत 21वां हो जाएगा, 21वां। केस मेनका गांधी केस 1978, मामला पूरा बदल गया। तो इनको जोड़ के पढ़ना पड़ता है, फंडामेंटल राइट को जोड़ के पढ़ना पड़ता है, मौलिक अधिकारों को सुप्रीम कोर्ट के साथ जोड़ के पढ़ना पड़ता है, और कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी चाहिए। देश के अंदर का भ्रमण 19 का पार्ट है, Delhi Mumbai Agra, Paris London Dubai 21 का पार्ट है। वो समझो ना जी, 19 साल के होते हो, घर वाले कहते हैं जाओ पटना चले जाओ, सिवान चले जाओ, छपरा चले जाओ। 21 साल के होते हो, फिर आप कहते हो पापा मुझे दिल्ली जाना, दिल्ली। तो 21 में क्या है? विदेश जाने का अधिकार। मेनका गांधी केस में राइट टू लाइफ के अंदर आर्टिकल 21 जोड़ दिया गया कि देश के बाहर भ्रमण करने से कोई किसी को रोक नहीं सकता, राइट टू मूव अब्रोड। समझे? तो अंतर है। अब पाबंदी, पाबंदी बच्चों को याद ही नहीं होती कि सर अनुच्छेद 19 एक ए के ऊपर पाबंदी कहां लगी है, कौन से आर्टिकल में लगी है, गुरुदेव ये नहीं लिखा है ल्यूसेंट में, गुरुदेव ये नहीं पढ़े। अरे बाबू यहां देखो, ये देखो ना, यहां देखो, ऐसे पढ़ना है बेटा। इसकी कौन से आर्टिकल में? 19 दो, इसकी कौन से आर्टिकल में गुरुजी 19 तीन, इसकी कौन से आर्टिकल में गुरुजी 19 चार, इसकी अब आप कहोगे गुरुजी 19 पांच, गुरुजी इसकी, इसकी भी 19 पांच, गुरुजी इसकी 19 छह। गुरुजी क्या है? एसआईपी कैसे कैसे रोका जाएगा? आपने कहा मुझे तो भ्रमण करने का अधिकार प्राप्त है, मैंने कहा एब्सोल्यूट नहीं है। कोरोना आया, आपने कहा मुझे तो 19 में भ्रमण करने का अधिकार है, आपने बाइक ली, पुलिस वाला बोला अंदर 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 अंदर, तुमके 19 है। पुलिस वाला बोला उसमें लिखा है लोक स्वास्थ्य के आधार पर पाबंदी लगाई जा सकती है, लगा दी, अंदर अंदर अंदर। तो एब्सोल्यूट नहीं है, रिलेटिव है, हर किसी की पाबंदी अलग अलग है। प्रीलिम्स में आगे लेवल यही बढ़ने वाला है, आगे प्रीलिम्स का लेवल यही बढ़ने वाला है। तो अब मेंस में रिलेट करनी है, रिलेट करनी है चीजें, रिलेट। मौलिक अधिकार एक हाथ से दिए जाते हैं, दूसरे हाथ से छीन लिए जाते हैं। टिप्पणी करें, लो बताओ। आर्टिकल 14 दिया राइट टू इक्वलिटी, 15 दिया धर्म जाति लिंग वो नहीं होगा, भेदभाव नहीं होगा, और आरक्षण दे दिया, महिलाओं को आरक्षण, जाति के आधार पर आरक्षण, धर्म के आधार पर आरक्षण, लो लिया और छीन लिया। सरकारी नौकरी में आरक्षण नहीं होगा 16 में, वो भी हो गया। अस्पृश्यता का चलो ठीक है, उपाधियों का चलो ठीक है, 19 पूरा दिया छीन लिया। तो एक हाथ से दिए दूसरा हाथ छीन लिए जाते हैं। कैसे लिखोगे? जब पता होगा तब तो लिखोगे ना। तो प्रीलिम्स क्या है? अब प्रीलिम्स से प्रश्न बनेगा, अनुच्छेद 19 एक के अधिकारों में से निम्नलिखित में से कौन सा नहीं है, कौन सा है? और यही मेंस में इसको आप डेरिवेशन ड्राइव करके फंडामेंटल तरीका से आंसर दे दोगे। बहुत ही बेसिक चीजें हैं, एकदम तैयार रहो किसी भी टॉपिक को लेकर, किसी भी टॉपिक को लेकर, लेकिन चीजों को तैयार करो। देखो पढ़ाई का एक अच्छा सॉल्यूशन ये है, एक बार में इतनी गहराई से पढ़ो कि दोबारा जरूरत ना पड़े। एक बार में गहराई से एकदम, ठीक है। तो मुझे लगता है एकदम तुम लोग अब एकदम चकाचक हो गए हो और अब समझ में भी आ रहा है कि बेटा क्लास कितनी खतरनाक होने वाली है। तो अब जो है अब विदा लेने का आपके साथ हो रहा है, ठीक है। तो मिलते हैं क्लास में एकदम खतरनाक तरीका सर, एकदम शार्प तरीका से, मेंस प्रीलिम्स एकदम डीएसपी बनेंगे सर सभी अब तो, ठीक है, डीएसपी बनेंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल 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 डीएसपी बनेगा। आप लोग सिस्टमेटिक है तो सब समझ में आ रहा होगा इन लोग को।
हाँ सर बिल्कुल।
देखिए वो एक्चुअली आप लोग को अब तो थोड़ा बहुत आइडिया लग गया होगा कि आप लोग को एग्जैक्ट पढ़ना क्या है और क्या लेवल रहेगा, ठीक है। फर्स्ट क्लास है, एक तरह से कहिए इंट्रोडक्शन है आप सर का। देखिए सर का इंट्रोडक्शन या चीज़ें में क्या है, अभी सर अपने सब्जेक्ट के पीएचडी, तो कोई भी चीज़ जब यहाँ पे आते हैं लोग केजीएस में पढ़ने के लिए, तो आप इस चीज़ का डाउट मत लगाइएगा कि कहाँ पे चीज़ें अच्छी होंगी। बड़ा मेहनत लगता है ढूंढने में। <laughs> इन लोग को लगता है कि अरे कान से तो चुपचाप यहाँ आके पढ़, कितने मेहनत लगी होगी पीछे से बनाने में, पीपीटी वगैरह ये सब चीज़ों में टाइम लग जाते हैं। तो आप लोग भी धैर्य बनाएं, आप लोग का भी बहुत बहुत इसके लिए धन्यवाद। और अभी जो चीज़ें हैं ना उसके लिए मेंस के लिए अलग कर देंगे और पीटी के लिए अलग कर देंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगा आप लोग को, किसी भी चीज़ में प्रॉब्लम नहीं आएगी। आज के क्लास को थोड़ा सा हम लोग शॉर्ट रखते हैं सर यहाँ पे, बाकी कल से आप लोग को डेढ़ दो घंटा दो घंटा और दो घंटा वो चार घंटे, और नेक्स्ट मान के चलिए आपका होली तक तो आप चार घंटे ले लीजिए, होली के बाद आपका फिर नेक्स्ट, क्योंकि छुट्टी का टाइम आ जा रहा है, तो छुट्टी के टाइम पे आप सबको पता है कि टीचर्स लोगों को भी, हम लोग की भी व्यस्तता रहती है, तो एक वही छुट्टी का हिसाब मिलता है कि हम लोग भी इधर उधर जाते हैं।
हाँ सर हम भी गुलाल लगा लेंगे तो।
हाँ हाँ हाँ, हम लोग भी होली निकल ले, हमें भी घर गए बहुत दिन हो गया। मेरी मम्मी अब घुसी आ गए, अब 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 डांटना चालू कर देती है, तुमको आना है कि नहीं आना है होली में? हम कहना ना एकदम सुप्रीम कोर्ट का आदेश कौन टाल सकता है भैया, आना है। तो हम लोग को भी होली वगैरह में जाना रहता है भाई कहीं कहीं, तो इसलिए उसके बाद से हम लोग का क्लासेस के ड्यूरेशन और भी ज़्यादा बढ़ जाएंगे, ठीक है।
बाइलिंगुअल रहेंगी क्लासेस उनकी, बाइलिंगुअल प्रॉपर
हाँ हाँ, पूरा सर बाइलिंगुअल पढ़ाएंगे, और जिसमें से किसी को Polity में पीएचडी करना होगा ना, वो जब सर का जेआरएफ का क्लास आएगा तो उसमें आ जाना दो, नेट जेआरएफ में।
ए टू जेड बाइलिंगुअल, ठीक है। <laughs> ज्यादा जब तुम्हें लगता है कि सुकरात, प्लेटो, अरस्तु, हॉब्स, रूसो, मार्क्स सब पढ़ने,
<laughs> हाँ सब पढ़ना है, थिंकर उंकर के बारे में पूरा पढ़ना है ना, तो आना सर, समझ में गया ना। अब आपके जितने बड़े भैया भाभी लोग हैं सबको इन्फॉर्म कीजिएगा कि बहुत सर जेआरएफ की भी फीस दबा के लेते हैं लोग, बहुत ज़्यादा ज़्यादा यहाँ पे।
बहुत ज्यादा सर, कितनी ज्यादा। और सर हम देखो जेआरएफ पढ़ाइएगा पिछले बार बच्चों को, ऐसे जेआरएफ निकले सबका पांच छह किताब
अच्छा जेआरएफ में क्या ए, सर पहले, अब तो सिलेबस भी पहले वाला नेट का सिलेबस अलग था, अब तो अलग है।
और अलग है
अब एक जीएस हो गया, एक आपका सब्जेक्ट हो गया।
सब्जेक्ट हो गया।
आओ तुम जीएस में आओ यहाँ पे, तुमको जीएस में आने के बाद यहाँ पे एकदम ठकुच किया जाएगा।
रिसर्च एप्टीट्यूड अपने सब पढ़ा देंगे तुम्हें एकदम सॉलिड,
तो अब आप में से जितने लोगों को पीएचडी करना होगा ना, जैसे Geography में पीएचडी करना होगा तो जीएस हम ही पढ़ा देंगे, Geography भी पढ़ा देंगे। आपको अगर Polity में पीएचडी करना है तो जीएस भी पढ़ना होगा, और स्पेशली वहाँ पे हाँ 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 <laughs>
नौकरी लगने की गारंटी है तुम्हारी अब, मतलब तुम <laughs> शुरुआत करो, हम भेजेंगे तुम्हें अपनी।
हाँ। अच्छा, हम सब लोग एक और, और भी कहते हैं, देखो भाई तुम लोग ना पढ़ाई में एक चीज़ ये ले लेना ना, छोड़ मत देना, वो आगे जाके आपको बड़ा बेनिफिट मिलता है वहाँ पर। तो हम्म, एकदम बेहतरीन है।
रिवॉल्यूशन है, रिवॉल्यूशन को ज्वाइन करो। क्रांति अभी भी नहीं आई तो फिर कब आनी नहीं सर।
डॉक, डॉ, डॉक्टर नाम के आगे लग जाए तो और बढ़िया है यहाँ पे। हम लोग का तो दिमाग नोचा गया इसी सब में काम में करते करते, कभी कभी सोचते हैं हम कि कहाँ से कहाँ आ गए, और हमारी अब मजबूरी बन गई है, पूरे लोगों को ना उम्मीद लग गई है।
हाँ
अब लड़का कहता है ना सर पीएचडी के लिए भी कुछ कर दीजिए, लो भैया कर ही रहे हैं यहाँ पे, अब पचास साठ हज़ार रुपये सत्तर हज़ार रुपये ऐसे करके चाय लिए जाते हैं, इतना नहीं लिया जाएगा यहाँ पे।
अरे बहुत ज़्यादा महंगी, बहुत कुछ नहीं सर, और पढ़ाते भी कुछ नहीं उसमें, ऐसी बस हवाबाजी खत्म मामला साफ।
हम्म यहाँ पे तो ले लिया एडमिशन, पता BPSC में सिलेबस चेंज किया, जो ऑप्शनल पढ़ाते थे निबंध पढ़ाना चालू कर दिए।
और एक कमर भी टाइट रखना अपनी, क्योंकि हम जब पढ़ाएंगे तो तुम्हें इतने चीज़ें मिलेंगी, घर पे ही पढ़ना पड़ेगा।
<laughs> हाँ
रिजल्ट चाहिए हमें, रिजल्ट।
रिजल्ट नहीं मिला तो हम तीन लोगों को पटना में बुलाएंगे, आओ बाबू तुमको मिठाई खिलाते हैं, हॉल नंबर छः में चलो तुम, तुमको बताते हैं वहाँ पे। तो पीएचडी वालों के लिए भी दिक्कत नहीं होगा। आज थोड़ा सा इंट्रो क्लास था, आप भी रूबरू हुए और आपको भी ये पता चल गया। इस बात का बिलीव रखिए आप लोग को कि किसी भी चीज़ की समस्या नहीं आएगी, क्योंकि फर्स्ट क्लास में एकदम ये चीज़ों को आप लोग को इंट्रोड्यूस करने में धीरे धीरे थोड़ा समय लगेगा, तो क्योंकि फर्स्ट क्लास में आपको ओवरऑल बताना पड़ता है।
और टेंशन मत लो, तुम्हें लाखों बच्चे हमने पढ़ाए सर बिहार में, यूपी पूरे धुआंधार पुराना
हाँ अरे पूरा आपको ये दिक्कत ही नहीं होने वाला यहाँ पे। यहाँ मतलब केजीएस मतलब द बेस्ट, यहाँ और कोई रास्ता ही नहीं है
बेस्ट। और तो करण खान सर है और करण सर भी आ गए आपके दुआ कर देंगे।
<laughs> पूरा एकदम कोई दिक्कत नहीं आने वाला आप लोग को। तो आप लोग अब रेडी रहिएगा। आज थोड़ा सा क्लास थोड़ा सा आगे पहले थोड़ा सा छोड़ दे, हमारा भी आज गला बड़ा बजा हुआ है। Polity के क्लास में हम भी थोड़ा सा पढ़ाएंगे तो हम ही, लेकिन खींचते हैं जितना हमें, तो आज थोड़ा सा उसमें हमारा भी गला बजा हुआ है, तो हम भी अभी थोड़ा सा आज Polity के क्लास में हम आई थिंक हम आपका फाउंडेशन वाले Polity में अनुच्छेद सौ तक पढ़ा दिए, उसमें अब आगे प्रोसीड करते हैं, ठीक है।
हाँ दोनों
तो आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर कल मिलते हैं, ठीक है। कल आप लोग तैयारी के साथ रहेंगे। अब आपका निबंध भी हो जाएगा और अब बहुत जल्दी आपका स्टैटिक्स वाला पोर्शन स्टार्ट हो जाएगा और Geography स्टार्ट हो जाएगा। बहुत सारे लड़के इसमें कहते हैं सर जल्दी जल्दी, अरे बाबू जल्दी जल्दी के लिए नहीं है, बेस्ट देना है। बोलो ना हमको कोनो रगड़ देते हैं जैसे मन वैसे। यहाँ पे ठगना रहता तो हम आपका इतना बात सुनने रहते हैं। आजकल बड़ा मेहनत का जमाना है सर।
आर्टिकल चौदह से स्टार्ट कर देते, खत्म कर
हाँ खत्म कर देते हैं, स्टार्ट आ जाओ आ जाओ, यहाँ से स्टार्ट कर देते।
हाँ।
तो आप लोग भी ना कभी कभी ना आप में ज़्यादा नहीं, 99.99 लड़के बहुत कोऑपरेटिव है। अब कभी कभी डाउट होता है, उस सोच रहे लड़के हैं सब की वो फालतू है, ये किया है सब यहाँ पे बिना मतलब का, सर ये कैसे होगा वो, अरे टीचर सब क्लास बताएंगे ना।
नहीं नहीं सर कोई
फोन करके पूछ रहा था कि हमको सिलेबस समझा दीजिए, बताइए फोन करके कौन सिलेबस समझाता है यहाँ पे?
बताइए, मतलब शादी करने जाओ लड़की मुँह नहीं देखा, लड़की जानती नहीं किससे शादी हो रही है।
हाँ <laughs> तो आप लोग घबराएंगे नहीं, आज के लिए इतना ही रहने देते हैं, फिर हम बहुत जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में कल से, ठीक है। जय हिंद, जय हिंद।
जोश के साथ।